Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
प्रधानमंत्री ठंडे पड़ गए, इसलिए चुनाव ठंडा पड़ गया। प्रधानमंत्री में अब वो जोश, वो उत्साह, वो उम्मीद, वो उमंग, वो हिंदी पिक्चर का गाना है, ना कोई उमंग है ना कोई तरंग है।
मंगलसूत्र की बात का जिक्र किया, अब तब से लग रहा है कि जो है चुनाव उसी तरफ चला जा रहा है।
ये नरेंद्र मोदी मंगलसूत्र की बात करेंगे, फिर उन पर भी सवाल उठेंगे, चलिए हम वो नहीं उठाएंगे, लेकिन चुनाव अब उठा लिया तो उठा लिया, अब क्या करें।
आपने कहते हुए तो उठा ही दिया,
उन्होंने ट्रैप खुद डाला, हमने तो नहीं डाला था।
नैरेटिव बनाया जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी तो साउथ पे फोकस कर रही है जी, हिंदी बेल्ट में कांग्रेस पार्टी को लगता है कि बीजेपी से टक्कर लेना wastage of energy and resources है।
ऐसा झूठ और इतना कन्विंसिंग ढंग से झूठ बोलते हैं कि अच्छे भले बेचारे फिसल जाते हैं कि साहब ये तो ठीक बोल रहे होंगे। लेकिन अब, अब प्रधानमंत्री जब मुंह खोलते हैं, लोग हंसना शुरू कर देते हैं कि साहब फिर एक नया झूठ आने वाला है।
वोट परसेंटेज कम हुआ है, तो इसको लेकर तमाम अलग-अलग व्याख्याएं की जा रही हैं। कांग्रेस पार्टी का अपना कैलकुलेशन क्या है?
उनमें से एक कैटेगरी वो थी जो 400 पार मान के बैठ गए, दूसरी कैटेगरी वो थी जो हमें वोट नहीं दे सकते, कुछ भी हो जाए कांग्रेस को वोट नहीं देंगे, और भाजपा को देना नहीं चाहते थे, वो घर बैठे रहे।
तो NEWS Tak का दर्शक हमारा हमेशा ये जानना चाहता है कि कांग्रेस अगर चुनाव जीत रही है तो कितनी सीटें ला रही है, उसका क्या अपना अनुमान?
मैं खुद NEWS Tak का दर्शक हूं। तो <laughs> हम लोग सरकार बना रहे हैं, INDIA अलायंस सरकार बना रहा है।
पवन जी, जैसा कि आप कह ही रहे हैं कि सरकार बना रहा है INDIA गठबंधन, तो प्रधानमंत्री के दावेदार कौन है?
प्रक्रिया होती है, सीटें आ जाने दीजिए, किसकी कितनी सीटें आती हैं, फिर निर्णय होगा। पहले हमारी कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी बैठेगी, वो तय करेगी हमारा नेता कौन होगा।
जब ट्रोल किया जाता है, चाहे Rahul Gandhi को बार बार ट्रोल किया जाता है, अलग अलग नाम दिए जाते हैं।
हमें कोई फर्क नहीं पड़ता ट्रोल कर रही, नेहरू जी तक को ट्रोल कर रहे हैं बेचारे, वो हैं भी नहीं। <laughs> उस व्यक्ति को ढेले भर का फर्क नहीं पड़ता कोई ट्रोल कर रहा है, वो अपनी मछली की आंख देखकर अपनी मिशन पे चल रहा है, उसकी मिशन है न्याय।
या आपने ओपीएस का मामला जो है वो छोड़ दिया।
ओपीएस के प्रति हम आज भी पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं, ये इसमें किसी को कोई संशय नहीं होना चाहिए।
अंडरकरंट है, आक्रोश है, गुस्सा है युवाओं के बीच में, आपको लगता है कि उसका इतना ज्यादा मैग्नीट्यूड हो सकता है कि वो वोटों में तब्दील हो जाए?
इस चुनाव की दिशा नौजवान तय करने वाले हैं, क्योंकि एक घंटे में दो नौजवान इस देश की आत्महत्या करते हैं। ये छोटा आंकड़ा नहीं है, बहुत दुखदाई आंकड़ा है।
डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब का जो बयान था उसमें से कुछ लाइनों का चयन करते हुए ये बताया कि साहब कि इस देश में जो पहला हक है वो माइनॉरिटी का है।
आपने खुद अच्छा हुआ बता दिया कि कुछ लाइनें निकाल कर बताया। मनमोहन सिंह जी ने जो कहा वो स्पष्ट है, सबने सुना और किसी को उस पर आपत्ति हो ही नहीं सकती। संविधान भी वही कहता है।
प्रज्वल रेवन्ना को लेकर सेक्स वीडियो सामने आ रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि कर्नाटक में ये सब जो किया जा रहा है वो कांग्रेस की तरफ से किया जा रहा है।
प्रधानमंत्री जी ने उसके कंधे पे हाथ रख के मंच साझा करके उनके लिए प्रचार किया। हम तो ये जानना चाहते हैं कि केंद्र सरकार में ऐसी कौन सी ताकतें हैं जिन्होंने उसकी मदद की जर्मनी तक भेजने में। अभी
2024 में 2004 का जिक्र क्यों हो रहा है?
एक अंग्रेजी में एक शब्द है ना, देजावू, वही चीज दोहराती हुई दिखाई, ऐसी अनुभूति होती है कि जैसे उस वक्त हुआ था वही हो रहा है।
ये नॉर्मल चुनाव है बेसिकली, ना मोदी की गारंटी लोगों को कन्विंस कर पा रही है, ना ये आपका न्याय है। सीधी सीधी बात है कि जो इसका पूरा डिफरेंशिएटर है वो है धर्म।
एक भय का माहौल इस देश में पिछले पाँच सात सालों में आ रहा है। मीडिया में भी भय है, सोशल मीडिया पे भी भय है, समाज में भय है। लोग खुलकर नहीं बोलते हैं वो क्या करना चाह रहे हैं।
बीजेपी की सीटें बता रहे हैं कि साहब 200 या 200 से कम आएंगी, आपका मिशन क्या है?
बीजेपी अगर 250 लाती है तो बीजेपी के अंदर देखिए इन दोनों का क्या हाल करते हैं ये लोग। इंतजार कर रहे हैं, राजनाथ सिंह जी इंतजार कर रहे हैं, गडकरी जी इंतजार कर रहे हैं, योगी जी इंतजार कर रहे हैं, नागपुर वाले बाबा इंतजार कर रहे हैं, सब इंतजार कर रहे हैं कि कहीं 250 पे अटके फिर ये दोनों वापस गुजरात।
तो आप ये नहीं बताएंगे कि इंडिया अलायंस को कितनी सीटें मिलेंगी?
नहीं, मैं बता रहा हूं हम सरकार बना रहे हैं। मेरे मन में भी अब बड़ा रोष है मीडिया को लेकर है, मैं आपके सामने खुलकर बोलता हूं। मुझे लगता है कि हमें भी मोदी जी से कुछ सीखना पड़ेगा, मीडिया को कैसे काबू करना है जैसे उन्होंने किया, शायद हमें भी वो करना पड़ेगा।
मेरी माँ कहती है कि अगर किसी की बुराई से आपकी अच्छाई खराब हो जाए तो फिर आपकी अच्छाई थी नहीं।
ये अच्छी बात है। आ, मैं उम्मीद करता हूं कि हम भी इसी आदर्श पर चल सकें, क्योंकि राहुल जी तो शायद यही बात मानते हैं।
नमस्ते, मैं अविचल दुबे news tak के इस मंच पर आप सभी का इस्तकबाल करता हूं। 2024 के आम चुनाव लगातार जारी हैं और आपके लिए खुशी की बात यह है कि आपको अलग-अलग पर्सनैलिटीज से मिलने को या कह सकते हैं कि रूबरू होने का मौका मिल रहा है। आज हमारे मंच पर एआईसीसी यानी कि ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी के मीडिया एंड पब्लिसिटी जो डिपार्टमेंट है उनके इंचार्ज पवन खेड़ा जी हैं। पवन जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
पवन जी की पहचान मेरे तक जब आती है तो मैं अक्सर उनको जब प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट करते हुए देखता था तो वो हिंदी फिल्मों के कुछ गाने बताते थे और उससे कोरिलेट करते थे, सिचुएशंस को कोरिलेट करते थे। आज आप आए हैं इस मंच पर कांग्रेस को लेकर, बीजेपी को लेकर, इंडिया अलायंस को लेकर, NDA को लेकर तमाम सवाल और जवाब आपकी तरफ से आएंगे। लेकिन मैं सबसे पहले आपसे पूछना चाहूँगा कि ये ठंडा पड़ा चुनाव, जिसको आजकल एक स्लैंग से इस्तेमाल कर रहे हैं कि चुनाव ठंडा पड़ा है, आपके लिहाज से चुनाव कैसा चल रहा है?
चुनाव को पिछले तीन चुनाव अगर हम आप देखें, दो चुनाव loksabha के और फिर बीच में जितने भी हमारे असेंबली इलेक्शंस होते हैं, चुनाव को गर्म कौन करता है? चुनाव को गर्म प्रधानमंत्री खुद करते। हम तो जैसे हैं वैसे ही थे, हम कोई ज़्यादा ड्रामेटिक या बहुत ज़्यादा नाटक नौटंकी करके प्रचार करने वालों में से नहीं है। हमारी पार्टी में ऐसे लोग कम हैं। वो अच्छी बात है या गलत बात है उस पर चर्चा कर सकते हैं। प्रधानमंत्री ठंडे पड़ गए, इसलिए चुनाव ठंडा पड़ गया। प्रधानमंत्री में अब वो जोश, वो उत्साह, वो उम्मीद, वो उमंग, वो हिंदी पिक्चर का गाना है, ना कोई उमंग है ना कोई तरंग है, तो वो वाली बात अब प्रधानमंत्री के चेहरे पे दिखने लग गई। इसलिए आपको चुनाव ठंडा ठंडा लग रहा है।
नहीं, इसके साथ साथ अगर कांग्रेस के लिहाज से देखें तो चुनाव कैसा जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे रद्दोबदल हो रहे हैं। मतलब कि कह सकते हैं कि चुनावों के बीच में अरविंदर सिंह लवली बीच में चले जाते हैं और तमाम जो है आज की अगर बात करूं तो इंदौर से जिस तरह से अक्षय बम जो हैं वो वापसी करते हैं, अपना पर्चा वापस ले लेते हैं, तो एक तरीके से होता है ना कि वॉक ओवर देने वाली स्थिति।
अब राहुल कासवां मेरे राज्य राजस्थान से सिटिंग एमपी भाजपा के छोड़ के आ गए। हनुमान बेनीवाल उनके साथ थे, अब उनके साथ नहीं, हमारे साथ हैं। मैं अब ये सिर्फ अपने राज्य की बात कर रहा हूँ। प्रहलाद गुंजल कोटा के एमपी थे, हमारे साथ आ गए। हरियाणा में आ जाइए, चौधरी बीरेंद्र सिंह और उनके बेटे चौधरी ब्रिजेंद्र सिंह हमारे पास आ गए। तो ये तो दोनों तरफ से चल रहा है। तो न तो हम ये कहेंगे कि उनको वॉकओवर मिला, न हम ये कहेंगे हमें वॉकओवर मिला। चुनाव है, लड़ रहे हैं, उनका वहाँ मन भर गया या किसी और कारण से वहाँ से यहाँ आ गए। हमारे यहाँ भी कुछ कारण रहे होंगे। अब हमारे पास वॉशिंग मशीन तो है नहीं, उनके पास तो वॉशिंग मशीन भी है। तो उनके पास जब लोग कोई जाते हैं तो उस लालच में भी जाते हैं कि साहब मेरी कमीज़ थोड़ी सफ़ेद हो जाए और ज़्यादा। हमारे यहाँ वो न एजेंसीज है हमारे पास, फिर भी अगर आ रहे हैं, रूलिंग पार्टी छोड़कर आ रहे हैं, तो सोचिए कि क्या कारण रहे होंगे।
आपने अपने गृह राज्य का जिक्र किया, यानी कि राजस्थान का। राजस्थान का एक ज़िला है बांसवाड़ा, और बांसवाड़ा में जब प्रधानमंत्री जी ने 21 अप्रैल को एक मंगलसूत्र की बात का जिक्र किया, अब तब से लग रहा है कि जो है चुनाव उसी तरफ चला जा रहा है। मतलब वो ट्रैप था, मैं आपके लिए नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा कि पूरे चुनाव की तरफ जो है एक तरीके से चुनाव के तमाम मुद्दों को अलग करना और फिर इस तरफ लेकर आना।
ये ट्रैप तो मोदी जी ने शायद अपने लिए बिछा दिया। अब नरेंद्र मोदी मंगलसूत्र की बात करें तो हंसी तो आपको भी आती होगी। अब बताइए, नरेंद्र मोदी मंगलसूत्र की बात करेंगे, फिर उन पर भी सवाल उठेंगे। चलिए हम वो नहीं उठाएंगे, लेकिन चुनाव अब उठा लिया तो उठा लिया, अब क्या करें।
आपने कहते हुए तो उठा ही दिया।
उन्होंने ट्रैप खुद डाला, हमने तो नहीं डाला था। हम तो ऐसी निजी ज़िंदगी पे टिप्पणी करना भी नहीं चाहते, लेकिन चलिए छोड़ दीजिए उसको। चुनाव हम लड़ रहे हैं किन मुद्दों पर? न्याय के मुद्दों पर, अन्याय के मुद्दों पर, नौकरी पर, महिला सुरक्षा पर, दलितों पर, आदिवासियों पर। मोदी जी किस पर लड़ रहे हैं? मुसलमान, मछली, mutton, mangalsutra, four M, three M सुना था आपने, फोर एम हो गया। अब ये चुनावों के मुद्दे हैं, बताइए आप मुझे। दस साल अगर आप सरकार में रहे हो और आपके पास दस साल की कोई रिपोर्ट कार्ड देने की आप स्थिति में नहीं हो, तभी तो आप मुसलमान, मछली, मटन, मंगलसूत्र की बातें करेंगे, नहीं तो क्यों करेंगे? बताइए, मैंने इस इस वर्ग के लिए ये किया, नौजवानों के लिए ये किया, महिलाओं के लिए, बताइए ना, क्यों नहीं बता रहे? ये दर्शाता है कि चुनाव ठंडा इसलिए है क्योंकि नरेंद्र मोदी के पास अपनी रिपोर्ट कार्ड के नाम पर कुछ नहीं।
नहीं, प्रधानमंत्री जी लगातार जो जिक्र कर रहे हैं उसमें बता रहे हैं कि जो उज्ज्वला योजना से फ़ायदा है या किसान सम्मान निधि है या और जो डीबीटीज़ हैं उनसे जो डायरेक्ट बेनिफिट मिल रहा है उससे लोग खुश हैं, इसीलिए जो पुराना जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो बराबर ट्रैक रिकॉर्ड की बात करते हैं। वो अगर 10 साल का देखा जाए तो वो कहते हैं कि लोग हमारे साथ आते जा रहे हैं लगातार।
अगर वो खुद इतना उनको आत्मविश्वास है अपने ट्रैक रिकॉर्ड पे और जो जो योजनाएं वो गिनाते हैं, अगर वो योजनाएं वाकई आई और वो चली तो ये मछली, मुसलमान, मंगलसूत्र और मटन नहीं करना पड़ता उन्हें। क्यों करना पड़ रहा है बताइए? ये देश को मूर्ख समझते हैं कि देश उज्ज्वला भूल जाएगा और मटन पे बात करेगा, वोट देगा, मंगलसूत्र पे वोट देगा। मंगलसूत्र छीना किसने इस देश में दस साल में? नरेंद्र मोदी ने। कोविड में मंगलसूत्र छीना, नोटबंदी में मंगलसूत्र छीना। जवाब देना, क्यों मंगलसूत्र छीना?
क्या एक बात आपको लगती है कि जैसे 2014 का जो चुनाव था वो आ, मोदी लहर पर हुआ, मतलब मैं एक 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 शब्द के तौर पर इस्तेमाल करूँ तो 2019 का जो चुनाव था वो राष्ट्रवाद पर चला गया, आपको लगता है कि 24 का चुनाव मंगलसूत्र पर चला जा रहा है या फिर उसी पर जो है?
हम तो चाहते हैं कि मंगलसूत्र पे जाए ये चुनाव, हमें तो बड़ा लाभ है फिर, क्योंकि हम गिना सकते हैं कि मंगलसूत्र कब कब बिका, जैसे कि अभी मैंने गिनाया। 2014 का चुनाव हमारे खिलाफ गया था, किसी की लहर नहीं थी, वो एंटी कांग्रेस चुनाव था। 2019 का चुनाव प्रो मोदी चुनाव था। 2024 का चुनाव प्रो कांग्रेस चुनाव है, एंटी मोदी चुनाव है, प्रो न्याय चुनाव है।
लेकिन सर ये कहने की बात है, लेकिन इसमें आप देख लीजिए कि जिस तरीके से लोगों से जब कनेक्ट करने की बात है तो उन्होंने 2006 का प्रधानमंत्री जी, मतलब तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब का जो बयान था उसमें से कुछ लाइनों का चयन करते हुए ये बताया कि साहब कि इस देश में जो पहला हक है वो माइनॉरिटी का है।
आपने खुद अच्छा हुआ बता दिया कि कुछ लाइनें निकाल कर बताया। अब अगर हम कुछ लाइनें ही बताना निकाल कर बताना शुरू करें तो हमारे खिलाफ तो एफआईआर हो जाती है।
हमें क्योंकि पूरी लाइन तो
नरेंद्र मोदी के खिलाफ एफआईआर नहीं होती। क्यों? क्योंकि सारी एजेंसीज सर नीचे झुकाए, धूम हिलाती हुई, झुकी हुई खड़ी है नरेंद्र मोदी के सामने। क्या ये लोकतंत्र है? अमित शाह जी ने आरक्षण पे क्या बोला, किसी सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने कर दिया, एफआईआर शुरू हो गई कल रात से। वो लाइनें निकाल के बताएं, क्योंकि वो प्रधानमंत्री हैं तो उन पर कोई उंगली नहीं उठेगी। हमारा कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं, कोई कार्यकर्ता हो, कोई वोटर हो, कोई कर दे, उसके खिलाफ एफआईआर होती है। मनमोहन सिंह जी ने जो कहा वो स्पष्ट है, सबने सुना और किसी को उस पर आपत्ति हो ही नहीं सकती। संविधान भी वही कहता है। अब नड्डा जी को तो आपत्ति है कि साहब हमने समानता शब्द कैसे इस्तेमाल कर दिया। अरे समानता शब्द तो संविधान से आया है, तो आपको संविधान पे भरोसा नहीं है। तभी तो हम कहते हैं कि आपके जो नेता बार बार कह रहे हैं कि 400 सीटें दे दीजिए संविधान बदल देंगे, वो उनकी नीयत सही है और स्पष्ट है, दिख रही है।
एक चीज़ और भी मैं पूछना चाहूँगा कि आपको लगता है कि जातीय जनगणना जो सवाल आप लगातार उठा रहे हैं वो एक इतना बड़ा मुद्दा हो जाएगा जिससे चुनाव जो है इधर का उधर हो सकता है?
मतलब ये समझाना थोड़ा सा कठिन होता है ना लोगों को कन्विंस करना।
मुझे और आपको शायद कठिन लगता हो, गांव देहात में चले जाइए, समझ में आ जाएगा, लोग समझते हैं इस बात को। और जाति जनगणना जब bihar में प्रस्ताव पारित हुआ था तो उस वक्त सरकार में कौन था bihar की? बीजेपी थी, उन्होंने तो विरोध नहीं किया, पक्ष में थे, सुशील मोदी जी पक्ष में थे। फिर क्या हुआ अचानक नरेंद्र मोदी जी आ गए ऊपर। इसलिए तो जाति जनगणना से ऐसे व्यक्ति को आपत्ति जो माइक में ऊंची ऊंची आवाज में चिल्ला चिल्ला कर बोलता है मैं ओबीसी हूं, फिर उसके बाद कहता है नहीं अब दो ही जातियां बची, गरीब और अमीर। तो नरेंद्र मोदी जी अगर दो ही जातियां बची हैं तो फिर आप ओबीसी नहीं हैं, आप अमीर जाति से हैं। बोल दीजिए, घोषित कर दीजिए कि मैं ओबीसी नहीं हूं, सर्टिफिकेट फाड़ दीजिए अपने ओबीसी का।
सर, आपने कहा कि ये प्रो कांग्रेस चुनाव है। रेफरेंस पॉइंट के तौर पे अगर हम 2019 के चुनाव को लें तो बीजेपी और कांग्रेस डायरेक्ट फाइट में तकरीबन 186 सीटों पर थी और 92% स्ट्राइक रेट था बीजेपी का। 172 से ज़्यादा सीटें बीजेपी ने जीती थी। आपको लगता है वो सीटें जहां पर बीजेपी और कांग्रेस डायरेक्ट फाइट में है, इस बार कांग्रेस अपना स्ट्राइक रेट सुधारेगी?
बहुत ज़्यादा सुधारेगी। मेरे अपने गृह राज्य में आप भी देख रहे हैं जो स्पेकुलेशंस आ रही हैं, पत्रकार मित्र जो है हमारे वो भी बता रहे हैं, और मैं खुद वहाँ काफ़ी घूमा हूँ। 25 में से 25 बीजेपी को मिली थी। इस बार बीजेपी के जो कट्टर समर्थक हैं वो भी नहीं मानते कि 25 में से 20 मिलेंगी, वो भी मानते हैं कि और कम हो रही हैं। तो स्ट्राइक रेट आपका राजस्थान में तो आपके सामने है, और कई राज्य हैं, गुजरात में आ जाइए, जो राजपूत और जो क्षत्रिय समाज है उसका रोष है वो राजस्थान में भी है, गुजरात में बहुत ज़्यादा है, मध्य प्रदेश में भी है और uttar pradesh में भी दिख रहा है। वो पूरा समाज अगर बॉयकॉट कर रहा है बीजेपी को, तो आप सोचिए क्या प्रभाव उसका वोटों पर पड़ेगा। गुजरात की कुछ ऐसी सीट है जहां क्षत्रियों का अपमान, और मैं उसी समुदाय से आता हूं तो मैं समझ सकता हूं कि क्या भावना उनके मन में है, वो आपको दिखेगा वोटों में।
तो फिर ये एक ऐसा इस तरह का एक नैरेटिव बनाया जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी तो साउथ पे फोकस कर रही है जी, हिंदी बेल्ट में कांग्रेस पार्टी को लगता है कि बीजेपी से टक्कर लेना wastage of energy and resources है, तो वो साउथ पे फोकस कर रहे हैं। ऐसा है क्या?
आपको लगता है? मुझे तो नहीं लगता। हमारी पार्टी के तमाम नेता लगातार पूरे देश में घूम रहे हैं, तो ऐसा नहीं है कि साउथ में इलेक्शन खत्म हो गया तो राहुल जी भी आकर delhi में बैठ गए, खड़गे साहब भी delhi में बैठ गए, प्रियंका जी भी delhi में बैठ गए, ऐसा तो नहीं है। आज भी घूम रहे हैं, सब काम कर रहे हैं अपना, हम सब ट्रैवल कर रहे हैं, अलग-अलग राज्यों में जा रहे हैं, ऐसा गलत है। ये भारतीय जनता पार्टी एक दुष्प्रचार, वो आज की नहीं, इनकी पुरानी बीमारी है, आज से नहीं। मैं तो बचपन से देखता आया हूँ, जब वो जनता पार्टी थी तब से देखता आया हूँ। ऐसा झूठ और इतना कन्विंसिंग ढंग से झूठ बोलते हैं कि अच्छे भले बेचारे फिसल जाते हैं कि साहब ये तो ठीक बोल रहे होंगे। लेकिन अब, अब प्रधानमंत्री जब मुंह खोलते हैं, लोग हंसना शुरू कर देते हैं कि साहब फिर एक नया झूठ आने वाला है।
ये दक्षिण को अहमियत वाली थ्योरी को बल इस बात से भी मिलता है कि Rahul Gandhi वायनाड से तो चुनाव लड़ चुके।
मैं जानता हूं आप कहां जा रहे हैं।
अब यूपी जैसे स्टेट में जहां 80 सीटें हैं, जिसे आधार माना जा रहा है delhi का, delhi के रास्ते का, वहां अभी तक कैंडिडेचर का पता नहीं है अमेठी और रायबरेली की सीटों से।
लास्ट डेट तो निकली नहीं, अभी तो है लास्ट डेट, आज तो शायद फर्स्ट ही डेट है, आज ही आपकी जो बड़ी नेता हैं भारतीय जनता पार्टी की, शायद अगला प्रधानमंत्री बनना चाहती हैं, स्मृति ईरानी नाम है शायद, तो वो तो उन्होंने आज ही अपना पर्चा दाखिल किया है। तो अभी तो वक्त है, रुकिए, इंतज़ार कीजिए।
नहीं तो सर किस बात का इंतज़ार है? मतलब इससे बार बार इस थ्योरी को आप हथियार दे रहे हैं ना, आप बीजेपी को हथियार दे रहे हैं, वो बार बार आज भी स्मृति ईरानी ये कहती नजर आई कि वो तो अमेठी से डर के भाग गए हैं, प्रधानमंत्री ने आज अपनी रैली में बोला जैसे अमेठी से भाग गए हैं वैसे वायनाड से भी भाग जाएंगे।
पंजाब की आज डिक्लेयर हुई, स्मृति ईरानी जी को ये उम्मीद है कि वो भाग जाएं।
हम्म।
अब उनकी उम्मीद सही है या गलत है वो आपको वक्त बताएगा। आप कह रहे हैं किस बात का इंतज़ार है, तो पंजाब की सीटें अभी दो घंटे पहले चार सीटें हमने घोषित की, फेज़ वाइज हम अपनी सीटें डिक्लेयर कर रहे हैं, तो उसमें भारतीय जनता पार्टी को क्या आपत्ति है मुझे नहीं समझ में आता। हो सकता है स्मृति ईरानी जी को स्लीपिंग पिल्स लेनी पड़ती होंगी, बड़ी चिंता में होंगी कि कौन आ रहा है मेरे सामने, डर तो है और ये डर हमें अच्छा लग रहा है।
प्रियंका गांधी इस बार जिस तरह का आक्रामक प्रचार कर रही हैं, देश भर में कर रही हैं, क्या अमेठी के अलावा रायबरेली से प्रियंका गांधी के कैंडिडेचर पर भी पार्टी का विचार है?
हर चीज़ का जवाब अगले दो तीन दिन में मिल ही जाएगा, फिर बुला लीजिएगा।
पवन जी, एक इंडिया अलायंस विपक्ष ने बनाया कांग्रेस के नेतृत्व में, ये हुआ कि NDA के सामने वो मजबूती से लड़ेगा। ठीक है, सीट शेयरिंग uttar pradesh में, मैं यूपी के संदर्भ में पूछ रहा हूँ, ऐसी सूचना आई कि प्रियंका गांधी के रोड शो मांगे जा रहे थे इंडिया अलायंस के गठबंधन पार्टनर्स के सीटों पर, लेकिन प्रियंका गांधी रोड शो के लिए उपलब्ध नहीं थी। संयुक्त प्रचार क्यों नहीं हो रहा है जब एक अलायंस बना है? uttar pradesh में अखिलेश यादव के साथ Rahul Gandhi की रैली नहीं हो रही है, प्रियंका गांधी की, की रैली संयुक्त नहीं हो रही।
प्रेस वार्ता हुई दोनों की, जहाँ जहाँ मौके लग रहे हैं वहाँ संयुक्त प्रचार भी हो रहा है। अब अलग अलग तारीखें होती हैं, कई बार नहीं मैच कर पाती, लेकिन राहुल जी की और अखिलेश जी की गाज़ियाबाद में हुई थी प्रेस वार्ता, और आने वाले दिनों में आप हमारे तमाम इंडिया अलायंस को इकट्ठा देखेंगे कई मंचों पर।
नहीं, देखिए, राजस्थान से भी अभी मैं सोशल मीडिया देख रहा था, चूँकि आप का गृह प्रदेश है, तो वहाँ से भी ऐसी चर्चा, ऐसी खबरें आ रही हैं कि सचिन पायलट से मांगा प्रत्याशियों ने प्रचार करने के लिए, लेकिन सचिन पायलट दूसरे प्रदेश में व्यस्त रहे।
अब मांग है तो अब कैसे रोकें? अब मांग अगर सचिन पायलट जी की राजस्थान से बाहर भी है तो जाहिर सी बात है कि वो राष्ट्रीय नेता हैं, वहाँ भी जाएंगे। राजस्थान में इंडिया गठबंधन करके तो खैर हम ज़्यादा सीटों पर नहीं, एक ही सीट पे हनुमान बेनीवाल जी की सीट पे और बांसवाड़ा वाली सीट पर हैं, लेकिन तेईस सीटें तो हम ही लड़ रहे हैं, बाईस सीटें, एक अमराराम जी की सीकर भी है, तो बाईस सीटें हम लड़ रहे थे और सब नेताओं ने अच्छी तरह प्रचार किया वहाँ।
सीपीआई को एक अच्छा, आपका, आप लोग का अपना एजम्पशन जो दो फेज का वोटिंग हुआ है, एक ये चल रहा है कि वोट परसेंटेज कम हुआ है, तो इसको लेकर तमाम अलग अलग व्याख्याएं की जा रही हैं। कांग्रेस पार्टी का अपना कैलकुलेशन क्या है कि इन दो फेजेस में पार्टी कहाँ खड़ी है?
इन दस सालों में हम लोग, हमारे वर्कर्स इतने प्रताड़ित हुए कि वो तो आज इसी दिन का इंतज़ार कर रहे थे वोटिंग का, तो वो तो अच्छी तरह निकले, हमारे वोटर भी निकले, हमारे वर्कर भी निकले, और जो फैन सिटर होते हैं जो तय करते हैं आखिरी पाँच सात दिन में या दस दिन में, वो हमें मालूम है किस दिशा में गए और वो भी निकले। जो नहीं निकले वो कौन थे?
उनमें से एक कैटेगरी वो थी जो 400 पार मान के बैठ गए, दूसरी कैटेगरी वो थी जो हमें वोट नहीं दे सकते, कुछ भी हो जाए कांग्रेस को वोट नहीं देंगे, और भाजपा को देना नहीं चाहते थे, वो घर बैठे रहे। यही हुआ आपके सामने।
नहीं, अगर हम अपने दर्शकों को, जैसे NEWS Tak का दर्शक हमारा हमेशा ये जानना चाहता है कि कांग्रेस अगर चुनाव जीत रही है तो कितनी सीटें ला रही है, उसका क्या अपना अनुमान?
मैं खुद NEWS Tak का दर्शक हूँ। तो
<laughs> नहीं, कोई तो अनुमान होगा आप लोग।
हम लोग सरकार बना रहे हैं, INDIA अलायंस सरकार बना रहा है, उसके लिए जितनी सीटें चाहिए हम हाथ जोड़कर वही कहेंगे कि उतनी सीटें आएंगी। हम नहीं कहेंगे कि 400 पार, 500 पार, और नीतीश जी की भाषा में 5000 पार, वो सब हम नहीं कहेंगे।
अच्छा, एक सवाल और, प्रधानमंत्री ने जब कैंपेन शुरू करवाया भाजपा का तो नारा लगा 370 सीटें भाजपा को दिलाई और 400 NDA को दिलाई है। ठीक है, इसकी व्याख्या आप लोग कह रहे हैं कि संविधान बदलने के लिए, और उनके कुछ नेताओं के बयान भी आए। लेकिन अभी जो कैंपेन है, प्रधानमंत्री ये कह रहे हैं कि कांग्रेस अगर जीत गई, ये कांग्रेस अगर जीत गई उनके कैंपेन में आ रहा है, ये आप लोग को अपनी जीत लग रही है या अपनी मतलब लग रहा है कि वो ऐसी जगह पर माइनॉरिटी या मुस्लिम का नाम लेकर आपको टारगेट कर रहे हैं जिसका जवाब आपके पास नहीं है?
नहीं, हमारे पास हर चीज़ का जवाब है, पूछे ना। हम तो कह रहे हैं डिबेट करवा लीजिए, चलिए हमारे नेता की डिबेट मोदी जी के साथ करवा लीजिए। मैं तो कह रहा हूँ तक वालों को कहता हूँ साहब आप ये डिबेट करवाइए, फिर देख लेते हैं किसके पास किसका जवाब है और किसका जवाब नहीं है। नरेंद्र मोदी चुनाव हार चुके हैं। उनकी भाषा, उनकी भावभंगिमा, उनकी जिसको अंग्रेजी में कहते हैं बॉडी लैंग्वेज, आपको स्पष्ट तौर पे दिख रहा है एक हारे हुए व्यक्ति की बॉडी लैंग्वेज।
अच्छा, लेकिन बात मैनिफेस्टो पर होती तो ठीक है, इनहेरिटेंस टैक्स की बात सैम पित्रोदा अमेरिका में बैठ के कर देते हैं, तो आपको नहीं लगता है कि एक तो मौका दे देने वाली बात हो जाती है?
क्यों, सैम पिट्रोडा क्या मैनिफेस्टो कमेटी के मेंबर हैं?
कांग्रेस के नेता तो है ना सर,
नहीं, कांग्रेस के नेता तो कई हैं, लेकिन क्या वो मैनिफेस्टो कमेटी में है? क्या हमारे मैनिफेस्टो में कहीं लिखा है?
अब कांग्रेस कोई नेता
क्या हमारे किसी ऐसे नेता ने कहा हो जो लोकसभा लड़ रहा हो, लोकसभा लड़ता हो, यहाँ बैठा हो हिंदुस्तान में? नहीं ना। इनके तो लोकसभा लड़ने वाले लोग, ज्योति मिर्धा कहती हैं कि 400 दे दीजिए हम संविधान बदल देंगे। तब हमें कहा जाता है कि आप ऐसा आरोप क्यों लगा रहे हैं? आपके अपने नेता, आपके प्रत्याशी ऐसी बातें कर रहे हैं। हमारे एक नेता जो विदेश में रहते हैं, जिनका देश से अभी कम संपर्क है, वो अगर कुछ कह दें तो आप कहते हैं साहब मैनिफेस्टो में लिखा है, कहाँ लिखा है बताइए। मैंने तो उस दिन दो बार और पढ़ लिया मैनिफेस्टो। हमारे, हमारे मैनिफेस्टो का प्रचार हम लोग इतना नहीं कर पाए जितना हमारे मोदी जी ने कर दिया, उसके लिए हम बड़े उनके आभारी हैं।
सर, अभी आज ही हाल ही में इंदौर के जो कैंडिडेट थे कांग्रेस के अक्षय, उन्होंने एंड मोमेंट पे नामांकन वापस ले लिया और वो बीजेपी में शामिल हो गए। तो लगता नहीं कि ये एक तरीके से दिक्कत हो सकती है आने वाले चुनावों में सीटों को लेकर?
नहीं, ये दिक्कत कांग्रेस को तो है जितनी है, लेकिन ये दिक्कत अब लोकतंत्र के लिए है। इस तरह की दादागिरी, इस तरह की गुंडागर्दी जो सरकारों ने कभी नहीं की, किसी सरकार ने नहीं की, जो अब आपको देखने को, सूरत में आपको देखने को मिली, delhi में आपको लगभग वही देखने को मिली और आज इंदौर में देखने को मिली। तो तभी तो हम जो बार बार कहते हैं कि ये शायद आखिरी चुनाव होगा, अगर मोदी जी जीत गए फिर चुनाव नहीं होंगे, फिर मैं यहाँ नहीं बैठा होऊँगा, आप वहाँ नहीं बैठे होंगे, मैं जेल में होऊँगा, आप अपनी ईएमआई के संघर्ष में कहीं होंगे, लेकिन <laughs> लेकिन चुनाव नहीं होंगे, मैं आपको बता सकता हूँ।
सर एक सवाल मेरा और है कि हम लोग जब ग्राउंड पे जाते हैं लोगों से उनकी राय जानने के लिए कि क्या है उनके मुद्दे, आने वाले चुनाव को किस तरीके से वो देखते हैं, तो बहुत सारे सर लोगों का ये एक सवाल होता है कि हमारे माइंड में होता है कि कांग्रेस एक अच्छी पार्टी है, हम उन्हें वोट दे सकते हैं, लेकिन जैसे ही न्यूज़ में आता है कि कांग्रेस के इस एक्स वाई पर्सन ने कांग्रेस पार्टी को छोड़ के वो बीजेपी में शामिल हो गए, तो ऐसे में सर लोगों को लगता है कि जब कांग्रेस पार्टी के अपने नेता ही कांग्रेस पार्टी में ना टिक के बीजेपी में शामिल हो रहे हैं तो फिर वो क्या सोच के एक आम जनता कांग्रेस पार्टी को वोट दे?
कीर्ति आज़ाद, यशवंत सिन्हा, शत्रुघ्न सिन्हा, नवजोत सिंह सिद्धू, अरविंदर सिंह लवली, राजकुमार चौहान, कृष्णा तीरथ, चौधरी ब्रिजेंद्र सिंह, चौधरी बीरेंद्र सिंह, राहुल कासवा, मैं आपको कितने नाम गिनाऊं जो भाजपा से कांग्रेस में आए। तब लोगों को नहीं लगा कि भाजपा को क्यों वोट दें, उनके नेता छोड़कर तो कांग्रेस चले जाते हैं। <laughs> तो ऐसा नहीं है, लोगों को नहीं लग रहा।
जी सर, मेरा एक सवाल है कि कांग्रेस जो है वो प्रत्याशी का चयन कैसे कर रही है? क्योंकि जैसे हमने आज ही की बात करी, अभी की बात करी, तो अक्षय बम जो इंदौर से प्रत्याशी थे, महत्वपूर्ण सीट है इंदौर, एमपी की एक महत्वपूर्ण सीट है, तो आखिरी दिन जो नामांकन वापस लेने का था उस दिन नामांकन वापस ले लेते हैं अक्षय बम और बीजेपी में शामिल हो जाती है। तो कांग्रेस किस प्रकार से अपना प्रत्याशी का चयन कर रही है?
हमारा प्रक्रिया जो स्क्रीनिंग कमेटी होती है, हमारी हर राज्य की एक स्क्रीनिंग कमेटी होती है, वो नाम छांटती है, इंटरव्यूज़ लेती है, सर्वेज करवाती है और लोगों से राय मशवरा करती है, कार्यकर्ताओं से, और जो नाम उभर कर आते हैं वो नाम शॉर्टलिस्ट होकर सीईसी में जाते हैं और सीईसी उसमें फाइनल करती है। कई बार अब आ, कुछ लोगों को वॉशिंग मशीन की आवश्यकता होती है, उसमें तो मैं क्या कर सकता हूँ।
ये भी सवाल है मेरा कि आ, कई जो कांग्रेस से छोड़कर पार्टी बीजेपी या अन्य दलों में गए, कई ज़मीनी नेता कह रहे हैं कि कांग्रेस पे आरोप लगा रहे हैं कि जो हमारी अनदेखी हो रही है, जो नेता जो यहाँ से पार्टी बदल के जा रहे हैं वो कहते हैं कि कांग्रेस आला कमान हमारी अनदेखी कर रहा है, तो उस पर आपका क्या कहना है?
हो सकता है कुछ राज्यों में ऐसे हमारे आ, ये तो आप मानते होंगे कि कांग्रेस इस देश की सबसे पुरानी, सबसे बड़ी और सबसे महत्वपूर्ण पार्टी है। आने बरसाती मेंढक आते हैं, कहते हैं हम विश्व की सबसे बड़ी पार्टी हैं, हम विश्व गुरु हैं, उनकी बात मैं नहीं कर रहा। स्थापित पार्टी कांग्रेस है। तो जाहिर सी बात है इतनी बड़ी पार्टी में एक सीट पर अनेक ऐसे लोग होंगे जो अच्छे उम्मीदवार हो सकते हैं, लेकिन टिकट एक को ही मिलती है। तो कई बाकी लोगों को लगता है अनदेखी हो गई, मुझे कई बार लगा मेरी अनदेखी हो गई, तो होता है उसमें क्या हो गया। लेकिन पार्टी विचारधारा हमारी ऐसी है उसको छोड़ दें तो वो गलत है।
तो ये जो नेता जा रहे हैं तो कांग्रेस डैमेज कंट्रोल कैसे करेगी? एक पब्लिक के मन में परसेप्शन भी जाता है कि कांग्रेस अपने नेता नहीं संभल पा रही, तो लोकसभा चुनाव चल रहा है इस समय, तो ये कांग्रेस कैसे डैमेज कंट्रोल करेगी जो नेता इधर से उधर जा रहे हैं?
मैंने अभी आपको एक लिस्ट बताई जो बीजेपी से छोड़कर आए। bihar तो मैं भूल ही गया, bihar से मैंने खुद कितने नेताओं को अभी खुद हमने शामिल करवाया, एक आध दिन में और भी लोग हो रहे हैं जो भाजपा से यहाँ आ रहे हैं। तो ये चुनाव में होता है कि हमारी पार्टी से वहाँ चले गए, वहाँ से यहाँ आ गए, अलग अलग कारणों से होता है। मुझे नहीं लगता कि लोगों के मन पर उसका कोई विशेष प्रभाव पड़ता है। ज़्यादा करके loksabha में लोग वोट देते हैं एक पार्टी की नीतियों को देखकर, उसके मैनिफेस्टो को देखकर, उसके नेतृत्व को देखकर और उसके पुराने ट्रैक रिकॉर्ड को देखकर। इन तमाम पैमानों पर कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी से बहुत आगे है।
सर, पिछले कुछ दिनों से रॉबर्ट वाड्रा काफ़ी चर्चाओं में हैं, क्योंकि अमेठी में भी उनके नाम के बैनर लगे हुए हैं और कुछ दिन पहले उनका इंटरव्यू आया था। उन्होंने ये कहा था कि उनके जो मित्र हैं वो दूसरी पार्टियों में भी हैं और वो ये कहते हैं कि आप हमारी पार्टी में आ जाइए। और उन्होंने खुलेआम ये कहा था कि वो चाहते हैं कि वो पॉलिटिक्स में आएँ और चुनाव लड़ें। तो जब गांधी परिवार के सदस्य ये बात कह रहे हैं तो आखिर चल क्या रहा है? मतलब उनकी एंट्री होगी इस चुनाव में या नहीं?
इसमें क्या गलत है? अब मुझे बताइए, इस इस हॉल में लगभग 20 पत्रकार बैठे होंगे, उनमें से 8 या 10 चाहते होंगे राजनीति में आए तो गलत थोड़ी चाहते हैं।
नहीं तो
सबका हक है, किसी का भी हक है, मेरी बात बोल देने दीजिए मुझे, कि वो राजनीति में आना चाहता है। और मित्रता हमारी मोदी जी के आने से पहले तो हर पार्टी में आपस में सबकी मित्रता थी। अटल जी के संबंध कांग्रेस पार्टी के नेताओं से बड़े अच्छे माने जाते थे। राजीव जी ने उनका इलाज करवाया था। जब पार्लियामेंट पे हमला हुआ तो पहला फोन सोनिया जी ने अटल जी को किया कि आप ठीक हैं। तो यही तो संबंध होते हैं आपस में, उसमें क्या गलत है? वो मोदी जी ने आकर पूरा माहौल बिगाड़ दिया कि दुश्मन मानने लगे हमें एक दूसरे को। हम तो दुश्मन मानते नहीं।
लेकिन वो लगातार ये आके कह रहे हैं कि उन्हें चुनाव लड़ना है।
अपनी अगर वो अपनी बात बताना चाह रहे हैं कि भाई उनकी डिमांड है या वो लड़ना चाहते हैं, राजनीति में आना चाहते हैं, तो मैं तो आपको कह ही रहा हूँ सबका हक है। लोकतंत्र सबको ये अधिकार देता है।
अभी आपने बोला कि एक वर्ग है जो कांग्रेस को वोट नहीं देना चाहता, चाहे कुछ भी हो जाए, तो आखिरकार वो वर्ग कौन सा है और कांग्रेस उस तक पहुंच क्यों नहीं पा रही है?
मुझसे आप ये भी पूछ सकते थे कि एक बहुत बड़ा वर्ग है जो बीजेपी को वोट नहीं देना चाहता। 2019 में बीजेपी का सैंतीस परसेंट वोट था, बाकी 63 कहाँ गए? 63 परसेंट कम नहीं होता। तो हर पार्टी का एक कमिटेड वोट होता है और हर पार्टी के खिलाफ भी एक कमिटेड वोट होता है। यही लोकतंत्र की ताकत है।
आ, सर एक मैं बहुत जनरल सवाल जानना चाहती हूँ। आप इतने लंबे टाइम से पॉलिटिक्स में हैं, आपने हर चीज़ों को देखा है, जनरेशन बदलते हुए देखी है, लेकिन जब एक फेज़ आता है जब ट्रोल किया जाता है, चाहे Rahul Gandhi को बार बार ट्रोल किया जाता है, अलग अलग नाम दिए जाते हैं, आपकी पार्टीज़ के अलग अलग मेंबर्स को ट्रोल किया जाता है, मैनिफेस्टो को या स्टेटमेंट्स को तोड़ मरोड़ के पेश किया जाता है, कभी ऐसा आपके साथ होता है कि यार बहुत मेंटली हम लोग परेशान हो रहे हैं, ये चीज़ बहुत चुभ रही है हमें, बिठा के एक बार कभी कभी ऐसा लगता है कि बिल्कुल वर्ड टू वर्ड लोगों को समझा दें कि हमने ये नहीं बोला है, ये बोला है?
मैं राजस्थान का हूँ, बहुत मोटी चमड़ी होती है हम लोगों की, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता ट्रोल कर रही। नेहरू जी तक को ट्रोल कर रहे हैं बेचारे, वो हैं भी नहीं यहाँ, तो इनकी तो बात छोड़ दीजिए। जो सरकार में होता है वो भी अगर विपक्ष की तरह काम करे तो आप बताइए वो सरकार कैसे चलाता होगा। सुबह से शाम तक नरेंद्र मोदी जी, उनका पूरा कैबिनेट, उनका पूरी पार्टी, उनका पूरा इकोसिस्टम सिर्फ और सिर्फ विपक्ष की भूमिका में है। कांग्रेस को, नेहरू जी को, गांधी जी को, सबको ट्रोल करते रहते हैं। अब ये काम सरकारों का है, बताइए, ये काम तो हमारा है, हमारा काम आप कर रहे हैं, तभी तो कहते हैं आपका काम हमें दे दीजिए अब इस चुनाव में। हम सरकार में बड़े अच्छा रहते हैं, आप विपक्ष में अच्छा रहते हो, चलिए अपना अपना काम करते हैं। अब इस बार हमें सरकार में लाइए।
और जब Rahul Gandhi को ट्रोल किया जाता है, कभी आप लोग ऐसे आपस में बैठ के बात करते हैं कि यार क्या चल रहा है मेरे बारे में, ऐसे मीम्स बन रहे हैं ये सब?
बुरा लगता है, बिल्कुल बुरा लगता है। राहुल जी को तो वो तो एक ऐसा अजीब सा व्यक्ति है, मैं तो वैसी ताकत हम सब में आ जाए, मानसिक बल, तो तो कमाल ही हो जाए। उस व्यक्ति को ढेले भर का फर्क नहीं पड़ता कोई ट्रोल कर रहा है, वो अपनी मछली की आंख देखकर अपनी मिशन पे चल रहा है, उसकी मिशन है न्याय। उसी से तो हम प्रेरणा लेते हैं कि साहब ये छोटी मोटी बातों से क्या परेशान होना, चलता रहता है।
सर, हम क्योंकि ग्राउंड पर जा रहे हैं, लोकसभा चुनाव की कवरेज कर रहे हैं, खासतौर पर news tak नुक्कड़ नाम का हम एक शो कर रहे हैं जहां पर हम बेरोजगार युवाओं से बात कर रहे हैं। खासतौर पर जब हम वहां उन लोगों के बीच जाते हैं तो लगता है थोड़ा अंडर करंट है, आक्रोश है, गुस्सा है युवाओं के बीच में। आपको लगता है कि उसका इतना ज्यादा मैग्नीट्यूड हो सकता है कि वो वोटों में तब्दील हो जाए, क्योंकि सबसे बड़ा मोर्चा जो आपने खोला वो था बेरोजगारी पर?
जिसको आप अंडर करंट कह रही हैं, कुछ कारणों से आपको सिर्फ वो अंडर करंट दिख रहा है, वो है वो दरअसल एक लहर है। हम जब सरकार में थे, हमारे खिलाफ गुस्सा था, तो वो अंडर करंट नहीं था, वो वेव थी। हमारे खिलाफ एक वाकई माहौल था। हमने देखा लोगों की आंखों में आंखें डाल के हम देख नहीं पाते थे गुस्सा, मैंने खुद महसूस किया वो गुस्सा, क्योंकि वो सरकार इस तरह की सरकार नहीं थी कि जो दबाए आवाज़ों को, तो लोगों को वो आज़ाद थे, गुस्सा अपना इजहार कर सकते थे। आज लोग वो स्वतंत्रता महसूस नहीं करते, इसलिए आप अंडर करंट कह रही हैं। दरअसल वो अंडर करंट नहीं है, वो एक भारी सुनामी है। इस चुनाव की दिशा नौजवान तय करने वाले हैं, क्योंकि एक घंटे में दो नौजवान इस देश की आत्महत्या करते हैं। ये छोटा आंकड़ा नहीं है, बहुत दुखदाई आंकड़ा है।
अच्छा, एक तस्वीर और देखने को मिली जब ग्राउंड पर गए, जब हम लोकल कॉन्टेस्ट देखते हैं कि जो उम्मीदवार आपस में बीजेपी वर्सेस कांग्रेस या फिर वर्सेस इंडिया अलायंस, तो वहां पर लोकल जो कैंडिडेट हैं या फिर रूलिंग पार्टी के जो कैंडिडेट हैं उनके खिलाफ जो है आक्रोश नजर आया, नाराजगी कुछ जगह पर नजर आई, लेकिन एक तस्वीर ये भी नजर आई कि वोट तो हम मोदी के चेहरे पर ही देंगे। तो इसे आप कैसे संभाल पाएंगे?
मुझे लगता है ये बात आज से दो महीने पहले तो मैंने भी महसूस की थी, लेकिन ज्यों चुनाव नज़दीक आता गया, लोग खुलकर बोलना शुरू करने लगे कि जब से हमारा मैनिफेस्टो आया खासतौर पे न्याय पत्र के बाद कि नहीं साहब अब बदलना है, अब परिवर्तन चाहिए, तो जो बात दो महीने पहले सही थी अब बदल गई है, बहुत बदल गई।
मतलब कुल मिलाकर आपको लगता है वो 400 वाली लहर तो दूर दूर तक नहीं है, लहर है जो बेरोजगार युवा हैं वो लहर लाने वाले।
नहीं, 400 तो 400 तो अब मोदी जी को भी बोलने में डर लगता है, क्योंकि जो ही 400 बोलते हैं दलित समझ जाते हैं कहाँ इशारा हो रहा है, आदिवासी समझ जाते हैं कहाँ इशारा हो रहा है, जो मध्यम वर्ग के सॉरी अपर कास्ट के जो आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं वो भी समझ जाते हैं कहाँ इशारा हो रहा है। तो 400 पार तो आप भूल जाइए, वो तो मजाक बन चुका है। 200 भी अगर ये टच कर लें तो बहुत बड़ी बात होगी।
आपने कहा कि ये प्रो कांग्रेस चुनाव है और एक लहर चल रही है जो बीजेपी के खिलाफ है। अगर ये इतना ही प्रो चुनाव है तो कांग्रेस पार्टी इतिहास में सबसे कम सीटों पर, लगभग 300 के आसपास की सीटें हैं, फाइनल नंबर आप बता पाएंगे, इतनी कम सीटों पर चुनाव क्यों लड़ा लड़ा रही?
326 के आसपास जाएंगी शायद, लेकिन ये इसलिए किया गया, एक बड़ी पार्टी को जिस परिस्थिति में इस देश, जो ये देश गुजर रहा है, उस परिस्थिति में एक बड़ा दिल दिखाना आवश्यक था। अगर हमने एक कमिटमेंट दी है अपने गठबंधन के साथियों को तो उस कमिटमेंट को हम ऑनर करेंगे। कुछ सीटें maharashtra में ऐसी हैं जैसे सांगली है, भिवंडी है, जो वर्धा है। हमारे पार्टी के लोग बड़े नाराज़ हुए हमसे कि साहब क्यों छोड़ रहे हो ये सीट, लेकिन ये ज़रूरी था। आ, कोई भी ऐसा संशय नहीं छोड़ना चाहिए, कोई ऐसा मौका बीजेपी को नहीं देना चाहिए कि वो हमको आपस में लड़वा के और अपनी एक सीट निकाल जाए। इसलिए हमने एक बड़ा दिल दिखाया और पूरे देश ने इस बात को सराहा है, हर हमारे गठबंधन के पार्टनर्स ने भी सराहा है इस बात को। delhi में हमें 4 सीटें मिलनी चाहिए थी, हमने 3 ली। तो ये सब हमने जानबूझकर किया है ताकि मौका ना दे सकें हम बीजेपी को।
जो न्यायपत्र बना है उसमें नौकरी रोज़गार की बात है और नरेंद्र मोदी की सरकार भी पिछले दस साल में कम से कम बात तो यही कहती रही और उसी दिशा में उनकी योजनाएं चलती रही कि हम नौकरी रोज़गार और एक ईज़ ऑफ लाइफ जो है उसको आसान। लेकिन चुनाव से ठीक पहले जो एक नैरेटिव बन रहा है वो वापस हिंदू मुसलमान की तरफ जा रहा है, उसमें मंगलसूत्र एक कड़ी बन गई है। तो आपको लगता है कि आपका जो एजेंडा है, जो घोषणा पत्र है, जो बीजेपी के काम नहीं आ पा रहा है, तो क्या वो कांग्रेस के काम आएगा? ऐसे चुनाव में जहां की एक धर्म एक नैरेटिव बन जाता है, उसमें फिर कांग्रेस कहाँ स्टैंड करती है?
ये चुनाव कांग्रेस और भाजपा से कहीं ज़्यादा आगे बढ़ के जनता लड़ रही है, नौजवान लड़ रहा है, महिलाएं लड़ रही हैं और उनकी पिच वही है जो हमारे न्याय पत्र की पिच है। नौकरी, महिला सुरक्षा, महंगाई, यही पिच है उनकी। उस पिच पे नरेंद्र मोदी अपने आप को बहुत असहज पाते हैं, क्योंकि 10 साल आप सरकार में रहे, आपसे सवाल पूछे जाएंगे, आप जवाब दे नहीं पाएंगे, तो वो आपके करिकुलम का पाठ ही नहीं है। आपके करिकुलम में क्या है? आपके पाठ्यक्रम में हिंदू, मुसलमान, मछली, मटन, पाकिस्तान, नेहरू, यही सब कुछ चलेगा। वो उसी पाठ्यक्रम में वो अपने आप को सहज पाते हैं। देश उस पाठ्यक्रम से असहज हो गया है। ये मोदी जी शायद भांप नहीं पा रहे, या भांप भी पा रहे हैं तो उनके पास और कोई ऑल्टरनेटिव नहीं है।
एक साल पहले जिन राज्यों में चुनाव हुए, आपके तरफ से प्लेटर में एक वादा किया गया था, वो ओपीएस का था। और जब लोकसभा चुनाव की बात आई, जहां केंद्र सरकार के कर्मचारी एक बड़ा वोट बैंक हैं और उससे उनकी ज़िंदगी प्रभावित होती है, आपने ओपीएस का मामला जो है वो छोड़ दिया।
नहीं, छोड़ा नहीं, हमारा दबाव था जिसकी वजह से केंद्र सरकार ने एक कमेटी बनाई ओपीएस को स्टडी करने के लिए और एनपीएस को स्टडी करने के लिए। हम मौका दे रहे हैं सरकार को, चलिए अभी तो आप सरकार में हैं, आपकी कमेटी देखें क्या कहती है। ओपीएस के प्रति हम आज भी पूरी तरह से प्रतिबद्ध हैं, ये इसमें किसी को कोई संशय नहीं होना चाहिए।
और जो मंगलसूत्र वाला जो नैरेटिव गढ़ा गया है, क्या कांग्रेस पार्टी उस मंगलसूत्र के नैरेटिव में फंस गई है? अभी थोड़ी देर पहले Rahul Gandhi ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया, उसमें एक वीडियो लगाया, वही पोस्ट लगभग खड़गे साहब ने भी किया, जिसमें कि 25 लाख वाले इलाज की जो योजना है उसको मंगलसूत्र से जोड़ा गया।
हमें तो ये बड़ा सूट करता है नैरेटिव। अब तो हम बोल रहे हैं आगे बढ़ बढ़ के मंगलसूत्र, मंगलसूत्र में फंस तो बेचारे मोदी जी गए, जब फंसना था तब नहीं फंसे, बाद में फंस गए जाकर। तो मंगलसूत्र तो उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी। मंगलसूत्र उनको बोलना नहीं चाहिए था, क्योंकि अब मीम्स बन रहे हैं उन पर, अब लोग उनकी ज़िंदगी के बारे में सवाल पूछ रहे हैं। और मंगलसूत्र इस देश के लिए वो भावना का मामला है। मंगलसूत्र के लिए जो उन्होंने शब्द इस्तेमाल किए, इस देश की महिलाओं का अपमान है, जो वो पिछले दस साल में कई बार मंगलसूत्र पे कुठाराघात कर चुके हैं। नोटबंदी के वक्त, कोविड के वक्त, जब प्रवासी मजदूर चले जा रहे थे तब, जब उनके पास खाने को नहीं था तब, लोगों को उन्होंने एक शब्द इस्तेमाल करके पिछले दस साल के वो तमाम जो हमले उन्होंने किए अर्थव्यवस्था पे, वो याद दिला दिए। इसलिए हम तो चाहते हैं वो बार-बार मंगलसूत्र बोलें।
लेकिन वो जब नोटबंदी के बाद जो चुनाव हुए उसमें उनको जीत मिली,
उससे क्या हुआ? इकहत्तर में बांग्लादेश बना, उसके बाद के चुनाव में हम हमें हार हुई, उससे उससे कुछ नहीं होता।
लेकिन इकहत्तर से 2023, 2020
नहीं नहीं, बता रहा हूँ आपको, कई उदाहरण दे रहा हूँ। लेकिन लोगों को सही वक्त पे याद दिला देना और उसके बाद जो पिछले पाँच साल में कोविड के बाद जो हुआ, वो सब मिलकर फिर लोगों के दिमाग में इंप्रेशन बनता है कि साहब ये सरकार को हमने दस साल दिए, दो मौके दिए, लेकिन इन्होंने हर बार हमारे साथ धोखा किया। हमने एक बार और मौका दे दिया, चौदह के बाद उन्नीस में एक बार और मौका दे दिया, फिर भी हमें धोखा मिला, फिर भी हमारे को चोट मिली, तो अब मौका और नहीं देंगे।
और जो दो फेज़ में जो कम वोटिंग हुई है उस पर आप उसको किस तरह से पार्टी ने देखा है?
जैसा मैंने आपको कहा, जो कमिटेड वोटर हमारा था वो निकला, जो फेंस सिटर था जिसने मन बना लिया कि नहीं साहब इस बार बदलाव है, वो निकला, जो 400 पार मान के बैठ गया वो गर्मी में नहीं निकला, और जो बीजेपी के अलावा किसी और को नहीं दे सकता था लेकिन बीजेपी को देना नहीं चाहता था, वो नहीं निकला। तो फायदा आपके सामने है, किसको हुआ और नुकसान किसको हुआ, आप समझ लीजिए।
पवन सर, एक बात जो लगातार कही जा रही है, ठंडा चुनाव या पता आ, मतलब बीसियों जो है स्लैंग्स मैंने इसमें इस्तेमाल कर लिए। यहाँ पर बात आती है कि ये नॉर्मल चुनाव है, इसको समझना ज़रूरी है। ये नॉर्मल चुनाव है, बेसिकली ना मोदी की गारंटी लोगों को कन्विंस कर पा रही है, ना ये आपका न्याय है। सीधी सीधी बात है कि जो इसका पूरा डिफ्रेंशिएटर है वो है धर्म।
नहीं, मैं इसमें असहमत हूँ। ये चुनाव हमारे यहाँ नॉर्मली चुनाव, त्यौहार, ये सब चीज़ें बड़ी लाउड होती हैं, सब भाग लेते हैं, सब बोलते हैं, सब कुछ होता है, लेकिन एक भय का माहौल इस देश में पिछले पाँच सात सालों में आ रहा है। मीडिया में भी भय है, सोशल मीडिया पे भी भय है, समाज में भय है। लोग खुलकर नहीं बोलते हैं वो क्या करना चाह रहे हैं। तक वाले जब रिपोर्ट, आपके रिपोर्टर्स जाते हैं, इंटरव्यूज लेते हैं, कुछ लोग बड़ी खुलकर बोलते हैं, लेकिन कुछ लोग थोड़ा शब्द दबा देते हैं। और मेरे जैसे बहुत कम लोग होते हैं जो खुलकर बोलते हैं, कोई डर नहीं है, पाँच पाँच एफ I Rs हैं, चलो और दस करा लो, कोई बात नहीं। लेकिन वोटर डर के मारे चुप है, वोट वो पूरी मजबूती से दे रहा है और जहां देना है उसको वहां दे रहा है। चुनाव के नतीजे के बाद आप देखना कैसा उत्सव होगा इस देश में।
मैंने धर्म वाली बात जो कही है उसकी वजह भी है। दरअसल चूंकि आप कह रहे हैं कि आप खुलकर बोलते हैं, आप उदयपुर से आते हैं, उदयपुर से एक चुनाव लड़ाया गया गौरव वल्लभ को और गौरव वल्लभ चले गए बीजेपी में। वो पानी पी पी कर बात यही कह रहे हैं कि साहब मैं तो सिर्फ इस वजह से यहाँ आया हूँ क्योंकि सनातन का अपमान किया गया। मैं बराबर ये कहता रहा कि साहब राम मंदिर चले जाइए, राम मंदिर चले जाइए, राम मंदिर चले जाइए।
बताएं, एक चिट्ठी दिखा दें जहां उन्होंने कहा राम मंदिर चले जाइए। अरे तो किसने रोका?
नहीं, उन्होंने क्या, उन्होंने कहा कि वो
चलिए मैं आपसे पूछ रहा हूं, उनसे तो आप पूछते रहिएगा।
यहीं आए थे कुछ रोज पहले। मैं
नहीं, इसी कुर्सी पे तो नहीं बैठे थे ना,
<laughs>
तो कुर्सी तो दूसरी दे देते मुझे।
नहीं,
<laughs> तो कांग्रेस पार्टी ने चिट्ठी लिखकर किसी को कहा हो कि साहब कोई नहीं जाएगा राम मंदिर, बताइए कहा हो तो नहीं कहा ना। हमारी सुप्रिया श्रीनेत जी गई, हमारी पूरी प्रदेश कांग्रेस कमेटी uttar pradesh की गई, हमारे हिमाचल के विक्रमादित्य जी गए, कई नेता गए, किसी ने रोका? कोई मंदिर जाने के लिए आमंत्रण नहीं चाहिए होता। जो आमंत्रण देता है वो गलत करता है, जो आमंत्रण की इंतजार करता है वो गलत करता है। ये क्या मतलब है? जिसको जब जाना है वो जाएगा, कोई रोकता है क्या? हमारी पार्टी ने किसी को रोका नहीं। अब गौरव वल्लभ जी को कोई विशेष पत्र आया हो कि आप मंदिर मत जाना, तो भैया वो दिखा दें पत्र, सबको दिखा दें।
यही सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि साहब ऐसा है कि मैं तो गया लेकिन मैं पार्टी प्रेसिडेंट नहीं हूं, ना मैं Rahul Gandhi नहीं हूं।
अब उन्हें जहां से प्रसाद मिल रहा है वो वहां जा रहे हैं, छोड़िए ना इस बात को। मंदिर जाने से किसी ने किसी को नहीं रोका था।
अगर जब वो जा रहे थे तो आपने उनसे कोई बात करी? क्योंकि कोई बात नहीं करी।
क्यों करें? नहीं, क्यों करें?
अच्छा, एक जो बिट्रे की बात आती है वो लगा कि पप्पू यादव के साथ बिट्रे किया गया, उन्होंने, वो भी यहाँ पर आए थे, <laughs> इसी मंच पर आए थे, तो वो एकदम कन्विंस तरीके से बात कर रहे थे कि उनकी जो सीट है वो प्रियंका गांधी से या Rahul Gandhi से बात होकर पक्की हुई है। उसके बाद उनको टिकट नहीं दिया गया। कोई वजह रही, कोई बड़ी वजह?
गठबंधन में कई बार ऐसे मोड़ आते हैं जहां कठिन चॉइसेस करनी पड़ती है। अब इस पर इतिहास बताएगा कि क्या सही था क्या गलत था, उसमें मैं अभी नहीं कोई टिप्पणी करूंगा। लेकिन जैसा मैंने आपको बताया, ऐसे नाजुक मोड़ कई बार गठबंधन में आते हैं, हर राज्य में आए हैं, bihar में भी आया।
खेड़ा साहब, जब भी कोई अपनी जगह से आता है तो बहुत खुशी होती है और मैं भी उदयपुर से ही ताल्लुक़ रखती हूँ।
अरे वाह वाह, खमा गणी।
जी, खम्मा घणी। बात सवाल ये है कि क्या आखिरकार ऐसी क्या वजह है कि उदयपुर की बात कर ले या पूरे मेवाड़ की बात कर ले, वहाँ पर कांग्रेस अपनी ज़मीन मजबूती के साथ में नहीं तैयार कर पाती है?
ये बहुत दुख का विषय मेरे लिए भी है निजी तौर पे, क्योंकि मैं राजनीति वहाँ की नहीं करता और मुझे मन में कई बार ये पश्चाताप होता है कि मैं क्यों छोड़ के आया राजस्थान में, को वहीं राजनीति करनी चाहिए थी। खास तौर पे जब मेवाड़ में कांग्रेस की स्थिति देखता हूँ, स्थिति अच्छी नहीं है राजस्थान मेवाड़ में हमारी, और वो अच्छी हो सकती क्योंकि वोट अभी भी हमारा है वहाँ। उस वोट को समेटने वाला एक अच्छा कुशल नेतृत्व शायद नहीं है। आ, आने वाले दिनों में कुछ परिवर्तन होंगे, आने वाले महीनों में आपको कुछ चेहरे दिखेंगे। मेवाड़ में कांग्रेस फिर से जिंदा हो, मजबूत रहे, ये मेरा एक सपना है जो मुझे लगता है बहुत जल्दी पूरा हो।
बिल्कुल खेड़ा साहब, ये अभी की बात नहीं है, बहुत सालों से जो है कांग्रेस वहाँ पर अपनी पैठ नहीं जमा पाई है। लेकिन जब यहाँ पर टिकट वितरण होता है राजस्थान में तो दो सीटों पर, चाहे क्योंकि लगातार हम ये बात कर रहे थे कि कांग्रेस के कुछ दिग्गज बीजेपी में शामिल हुए, लेकिन जब टिकट वितरण हुआ तो हमने जयपुर शहर सीट को देखा और राजसमंद सीट को देखा। वहाँ पर जयपुर शहर में सुनील शर्मा ने स्टेटमेंट दिया कि मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता था, ज़बरदस्ती मुझे खड़ा किया गया था। और राजसमंद में दामोदर गुर्जर की सीट बदल दी जाती है, उसका भी कुछ जगहों पर विरोध देखने को मिला। तो आखिरकार कांग्रेस अपनी रणनीति में चूक कहाँ पे कर रही है, क्या लगता है? क्योंकि कुछ चेहरे ही पार्टी से चुनाव, अपनी ही पार्टी से चुनाव नहीं लड़ना चाहते थे।
नहीं, ऐसा नहीं है कि नहीं लड़ना चाहते थे। कई बार पार्टी को लगता है कि सामाजिक रूप से कोई सक्रिय है तो उसको राजनीतिक रूप से भी सक्रिय करना चाहिए और पार्टी उससे फिर बात करके ही टिकट देती है। आ, सुनील शर्मा जी सामाजिक रूप से बहुत सक्रिय हैं। बुरा लगा मुझे जिस तरह से उनकी उनको फिर वापस जाना पड़ा। बढ़िया एक व्यक्ति जयपुर को मिलता। बहरहाल प्रताप सिंह जी भी अच्छा चुनाव लड़े, इसमें कोई शक की बात नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि कोई चूक होती है रणनीति में, रणनीति में चूक हुई या नहीं तो रिजल्ट बताते हैं, लेकिन कई कारण होते हैं जिसकी वजह से किसी एक सीट पे किसी को लाया जाता है और टिकट दी जाती है। कई इक्वेशंस होते हैं, वो सब देखकर ही टिकट्स का निर्णय होता है।
बिल्कुल, आपने साथ में स्वीकार भी किया कि वाकई में अच्छी स्थिति अब तक नहीं देखने को मिली है मेवाड़ में।
मेवाड़ में थोड़ी दिक्कत थी,
बिल्कुल, तो लोकसभा चुनाव में क्या माना जाए, चाहे उदयपुर की बात करूं, चित्तौड़गढ़ की बात करूं, राजसमंद की बात करूं या भीलवाड़ा की बात करूं, क्या यहाँ पर कांग्रेस की कहीं पर कोई संभावना है?
है, बिल्कुल है। चित्तौड़ हम बहुत अच्छा लड़े, उदयपुर अच्छा लड़े। मुझे लगता है कि इस बार शायद हम कुछ परिवर्तन करेंगे वहाँ। भीलवाड़ा और राजसमंद भी चुनाव हम बहुत अच्छा लड़े। आ, मैं सट्टा मार्केट ज़्यादा नहीं समझता, लेकिन सट्टे वाले जो हमारे साथी हैं जो समझते हैं वो भी कह रहे हैं कि इस बार अच्छा लड़े हैं।
सर राजस्थान पे ही रहते हैं अभी। राजस्थान की एक सीट है बाड़मेर, वो पूरे देश भर में मशहूर है। उसमें आपके प्रत्याशी थे उम्मेदाराम बेनीवाल, बहुत शानदार चुनाव लड़ रहे थे। जैसी भीड़ हम दूसरी तरफ देख रहे थे उनके पास भी ऐसी भीड़ थी।
सब कुछ शानदार होते होते कुछ आरोप जो है चुनाव के बाद भी आने शुरू हो गए हैं। नाम आ रहा है हर्ष, हरीश चौधरी जी ने कहा कि अशोक गहलोत जो हैं वो रविंद्र भाटी को सपोर्ट कर रहे थे। उससे पहले सर हरीश चौधरी जी का आरोप है, कल ही उन्होंने आरोप लगाया और हरीश चौधरी आपके नेता हैं सर, प्रभारी भी रहे हैं पंजाब के,
हमारे यहाँ कोई भी नेता नहीं, वो ठीक है, वो ठीक है। राजनीति में ये सब होता है, चुनाव के वक्त इतना पारा सबका हाई हो जाता है कि कई बार बोल देते हैं हम लोग एक दूसरे के लिए, लेकिन लेकिन वैसे आपकी शक्ल वहाँ के एक कैंडिडेट से बड़ी मिलती है।
आप ही के नेता के जी जी सर, उसी उसके सर उसके अलावा सर <laughs> सर उसके अलावा सर आपने अमीन खान जो अशोक गहलोत जी के काफ़ी करीबी नेता माने जाते हैं, बड़े नेता हैं राजस्थान के, उनको आपको निष्कासित भी करना पड़ा और कल भी रविंद्र भाटी और अमीन खान की मुलाकात हुई। तो ये क्या है कि जान पूछकर उमेदाराम बेनीवाल के खिलाफ इस तरह,
नहीं, कुछ ऐसा नहीं है। हमारे कैंडिडेट वहाँ जीतने जा रहे हैं और अच्छे बहुमत से जीतने वाले हैं। अब वहाँ तो सट्टा मार्केट भी बड़ा स्पष्ट कह रहा है। <laughs> तो, तो बाड़मेर वाली सीट पे हम पूरी तरह से आश्वस्त हैं कि सबने मिलकर चुनाव लड़ा और हमारे कैंडिडेट वहाँ जीत रहे हैं। ये इलेक्शन के वक्त जो सबके टेम्परेचर्स बहुत हाई हो जाते हैं ना, वो हो जाता है, थोड़े दिन बाद वापस ठीक हो जाते हैं।
तो हरीश चौधरी भी ठीक हो जाएँगे सर।
सब ठीक है, सब आपस में सब चलता है। आप हमारे राजस्थान में जो मन में आता है मुंह पे भी वही बोल देते हैं, फिर बाद में फिर ठीक हो जाता है।
सर पश्चिमी सर पश्चिमी uttar pradesh की बात करता हूँ, मैं वहीं से आता हूँ। पश्चिमी uttar pradesh में एक ज़माने में कांग्रेस जो है बहुत मजबूत मानी जाती थी। आज पश्चिमी uttar pradesh में अगर हम इमरान मसूद की बात छोड़ दें तो कोई नेता ढूंढने से नहीं मिलता है। जबकि मैं वहाँ के अगर पुराने कांग्रेसी नेताओं से अगर कभी मिलता हूँ तो उनके अंदर आज भी वो स्पार्क देखने को मिलता है। तो कांग्रेस ने क्या अपने नेताओं को ही खो दिया है? क्योंकि मैं बहुत सारे नाम आपको ऐसे गिनवा सकता हूँ जो चुनावों में कहीं दिख नहीं रहे हैं और युवा चेहरे भी ऐसे हैं जो कांग्रेस के साथ थे पिछले चार पाँच सालों तक, उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया है। और पश्चिमी uttar pradesh में अब कांग्रेस के पास कोई ऐसा बड़ा चेहरा देखने को नहीं मिलता है जिसके दम पर वो कह सके कि हम यहाँ पर मजबूत हैं।
नेता बनाने में बहुत समय लगता है, दस बीस तीस साल लगते हैं किसी को नेता बनने में। तो और एक पीढ़ी वहाँ के नेताओं की समाप्त हो गई बिना जीते। uttar pradesh की बड़ी बुरी स्थिति हमारी रही है कई सालों से। तो जाहिर सी बात है जो नए चेहरे हैं उनको समय लगेगा, जिनको आप जब नेता मानना शुरू करेंगे उसमें समय लगेगा। नेता हैं लेकिन आपकी नज़रों में अभी वो नेता नहीं बने हैं, थोड़ा समय लगता है। आने वाले सालों में आपको वहाँ हमारा बहुत कुशल नेतृत्व दिखेगा।
पवन जी, अभी आप कांग्रेस के कैंडिडेट का सिलेक्शन ऑफ प्रोसेस समझा रहे थे, तो delhi में तीन सीटें आपको मिली हैं और दो सीटों पर भारी विरोध है कन्हैया कुमार और उदित राज का। और आलम यह है कि राजकुमार चौहान जो पूर्व मंत्री रहे आपके, उन्होंने इस्तीफा दे दिया। कल अरविंदर सिंह लवली ने अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। तो आ, किस तरीके का सिलेक्शन ऑफ प्रोसेस हुआ है, क्योंकि संगठन के नेताओं की राय नहीं ली गई, अरविंदर सिंह लवली ने ऐसा कहा है।
ये गलत है बिल्कुल। संगठन के तमाम नेताओं से सलाह मशविरा करने के पश्चात ये निर्णय हुआ कि किसको टिकट कहाँ से देनी है। तो ये आरोप जो भी लगा रहे हैं हम पर वो गलत लगा रहे हैं। और जो ये कह रहे हैं कि वो इसलिए छोड़ रहे हैं पद क्योंकि अलायंस हुआ तो अलायंस के सबसे बड़े वकील वह खुद थे, इसलिए ये बात गलत है।
इसी से जुड़ा एक और सवाल है कि जो अरविंद kejriwal के लिए जो अब कांग्रेस का एक तरफा जो प्यार जागा है, क्योंकि अगर हम शुरुआत से देखें तो उन्होंने एक तरीके की धमकी भी दी थी कि अगर आप हमें सपोर्ट नहीं करोगे अध्यादेश पर तब हम सोचेंगे कि हमें अलायंस में आना ही नहीं आना। कांग्रेस ने उनको अपने साथ लिया। उसके बाद चंडीगढ़ में मेयर का चुनाव हुआ, उनका मेयर बन गया, उनके तीन पार्षद बीजेपी में चले गए। जब आपका डिप्टी मेयर बनना था तो वो वापस अपनी पार्टी में आ गए। उसके बाद आपने कहा कि लोकसभा चुनाव के लिए ही इंडिया अलायंस हुआ है, फिर आपने दिल्ली के मेयर चुनाव में भी उनको समर्थन दे दिया। अब जो कार्यकर्ता हैं आपके खुद के, वो कह रहे हैं कि इसका जो है असर कांग्रेस पर पड़ेगा, दिल्ली कांग्रेस पर, क्योंकि ये जो गठबंधन हमने किया है अरविंद kejriwal के लिए, ये कहीं ना कहीं कांग्रेस के संगठन को और कमज़ोर करेगा और कांग्रेस फिर और गायब हो जाएगी दिल्ली से।
नहीं, ये गलत सोच है। गठबंधन का निर्णय जब लिया गया, सबसे सलाह मशवरा करके लिया गया, और जैसा कि मैंने अभी एक और सवाल के जवाब में कहा था कि गठबंधन जब आप करते हैं तो बड़ा दिल दिखाना पड़ता है, क्योंकि आप मछली की आंख देख रहे होते हैं, आपको बीजेपी को हराना है और खुद जीतना है, तो जाहिर सी बात है उसमें आ, कुछ आपको गिव अप भी करना पड़ता है। कुछ लोगों को लगता है कि नहीं, नई दिल्ली लड़ना चाहिए था, वो सीट क्यों नहीं दी, सब चलता है एक पार्टी में। लेकिन हमें अभी एक ही मकसद है हमारा कि सत्ता में आना आवश्यक है, उसके बाद संगठन भी मजबूत होगा, सब कुछ वो किया जाएगा, लेकिन अभी सत्ता में आना ज़रूरी है।
पवन जी, जैसा कि आप कह ही रहे हैं कि सरकार बना रहा है इंडिया गठबंधन, तो प्रधानमंत्री के दावेदार कौन है?
प्रक्रिया होती है, सीटें आ जाने दीजिए, किसकी कितनी सीटें आती हैं, फिर निर्णय होगा। पहले हमारी कांग्रेस पार्लियामेंट्री पार्टी बैठेगी, वो तय करेगी हमारा नेता कौन होगा, उसके बाद गठबंधन तय करेगा कि चेहरा किसका होगा। वो मुझे नहीं लगता एक ज़्यादा महत्वपूर्ण है किन मुद्दों पर चुनाव लड़ा जा रहा है, वो अभी देश को ज़्यादा उसमें महत्व दिख।
क्या इस बात के दरवाजे खुले हैं कि जीतने के बाद Rahul Gandhi के अलावा भी कांग्रेस पार्टी किसी नाम पर राजी हो जाएगी प्रक्रिया के तहत?
अब पहले रिजल्ट 4 जून के बाद इस पर चर्चा करेंगे, आप फिर बुलाएंगे, मैं बार बार इशारा कर रहा हूँ मुझे बुलाइए, आप बोल ही नहीं रहे, वापस बुलाएंगे मुझे।
पवन जी, कर्नाटक में एक सीट बहुत ज़्यादा चर्चा में है, हासन लोकसभा सीट। कर्नाटक में आपकी सरकार है और दूसरे चरण के मतदान से बहुत ज़्यादा चर्चा है वहां पर प्रज्वल रेवन्ना को लेकर, सेक्स वीडियो सामने आ रहे हैं, लेकिन उनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि कर्नाटक में ये सब जो किया जा रहा है वो कांग्रेस की तरफ से किया जा रहा है, कांग्रेस सरकार बेसिकली बदनाम करना चाहती है। इस पर आप क्या कहेंगे?
अब किसी के वीडियो सामने आ रहे हों और सार्वजनिक क्षेत्र में वो पूरे पटल पर आ गए हों वीडियोस, उसके बाद भी अगर कांग्रेस पार्टी चुप रहे तो आप ही मुझे यहाँ बैठकर आरोप लगाएंगे कि साहब वहाँ वीडियोस आए, आप चुप क्यों हैं?
पांच साल पुराने वीडियोस। जी
तो हम बोलें तो कहते हैं साहब आप क्यों बोल रहे हैं, हम चुप रहें तो कहेंगे चुप क्यों हैं। ये हमारा फ़र्ज़ है कि हम उस पर बोलें भी, और क्योंकि वहाँ हमारी सरकार है, हम वहाँ एसआईटी भी गठन करें जो हमने की। लेकिन सवाल उनसे पूछिए जिनको उन्हीं के नेता देवराज गौड़ा ने अगस्त 2023 को चिट्ठी लिखकर कहा था कि ऐसे वीडियोज़ हैं, और ये विश्व का बहुत बड़ा सेक्स एब्यूज़ का एक केस है, हज़ारों वीडियोज़ हैं, उसके बावजूद गठबंधन किया और प्रधानमंत्री जी ने उसके कंधे पे हाथ रख के मंच साझा करके उनके लिए प्रचार किया। प्रधानमंत्री के पास तो तमाम एजेंसीज हैं, पूरे विश्वगुरु भी हैं।
लेकिन एच डी रेवन्ना जी,
मैंने सुना कि वो वॉर रुकवा देते हैं, पता नहीं सुना था, आप ही लोग बताते हैं कि वॉर रुकवा देते हैं। उन्हें नहीं मालूम था कि जिसके लिए वो प्रचार कर रहे हैं उसने विश्व में सबसे बड़ा और सबसे घिनौना सेक्स अब्यूज का उस पर आरोप है, ये उनको नहीं मालूम था। और नहीं मालूम था तो प्रधानमंत्री के पद पर बैठे क्यों हैं, और मालूम था तो उस मंच पर खड़े क्यों थे।
लेकिन एच डी रेवन्ना कह रहे हैं कि ये सब कांग्रेस की सरकार की साजिश है हमें बदनाम करने की।
वीडियो हमने बनाए, हमने क्या किया हमें ये भी बता दें। अरे आपके भतीजे ने जो किया वो आपके सामने है, पूरे विश्व के सामने है। हम तो ये जानना चाहते हैं कि केंद्र सरकार में ऐसी कौन सी ताकतें हैं जिन्होंने उसकी मदद की जर्मनी तक भेजने में। अभी रातों रात उसको जर्मनी कैसे भेज दिया गया?
वो कह रहे हैं कि पहले से प्लान था, प्री प्लान ट्रिप थी जिसको लेकर अब विवाद किया जा रहा है।
नहीं तो जो आरोप है उस पर भी जवाब दे दें वो। एक तो कहते हैं कांग्रेस की तरफ से है, अभी वीडियो तो हमने नहीं बनाए होंगे ना, हम थोड़े लोगों के बेडरूम्स में जा जा के वीडियोस कैमराज लगाते हैं।
हम्म।
ये काम तो जिनका है आप जानते हैं किनका है।
अमेठी और रायबरेली को लेकर बात करना चाहूंगी, हालांकि बहुत बात हो चुकी है, एक बार फिर भी मैं चर्चा करना चाहूंगी इस पर। अमेठी को लेकर अभी तक दावेदारी सामने नहीं आई है कौन आपका कैंडिडेट होगा, तो क्या नहीं लगता कि अगर बहुत कम समय अब चुनाव प्रक्रिया में रह गया है, ऐसे में जब वोट होगा तो कम समय मिल पाएगा आपके उम्मीदवार को प्रचार करने के लिए वहां पर, तो ऐसे में हम्म, क्योंकि स्मृति ईरानी तो स्कूटी पे घूम रही है, जनता से बात कर रही हैं, लोगों के बीच घर बनाकर रह रही हैं वहां पर।
तो आप सोचिए हमारा आत्मविश्वास कितना है, ये सोचिए। तो घूमे अच्छी बात है, घूमना भी चाहिए। पाँच साल नहीं घूमी, अब घूम लेंगी तो क्या हो गया, पाँच सात दिन घूम भी लेंगी तो क्या हो जाएगा उसमें।
मतलब आप फुल कॉन्फिडेंट हैं कि इस बार अमेठी और रायबरेली में?
पूरी तरह से आत्मविश्वास है कि हमें ये दोनों सीटें हम जीतने वाले हैं,
अभी बातचीत करते समय ना आपने 2004 का जिक्र किया, जिसमें कि बड़ा चमत्कारिक चुनाव परिणाम आया था और इंडिया शाइनिंग के होने के बावजूद बीजेपी की सरकार गिर गई थी और कांग्रेस की सरकार बन गई थी। 2024 में 2004 का जिक्र क्यों हो रहा है?
क्योंकि लगभग एक अंग्रेजी में एक शब्द है ना, देजावू, वही चीज़ दोहराती हुई दिखाई, ऐसी अनुभूति होती है कि जैसे उस वक्त हुआ था वही हो रहा है। सब कुछ अच्छा है जी, 400 पार है, सबकी ज़िंदगी बदल गई, सबका विकास हो गया, वही था इंडिया शाइनिंग। और मुझे अच्छी तरह याद है, कहीं मुझे प्रमोद महाजन जी उस वक्त टकरा गए, तो बड़े आत्मविश्वास था उनको, और वो थे भी बड़े कैरिस्मेटिक आदमी तो थे, इसमें कोई शक की बात नहीं। बड़े आत्मविश्वास से उन्होंने मेरे कंधे पे हाथ मारा, बोले फिर आ रहे हैं हम। जी साहब धन्यवाद, और तो क्या, हम तो बहुत छोटे थे तब। तो देखो रिजल्ट क्या रहा, अभी भी वही दिख रहा है। अभी वो वैसा करिश्मा तो इनमें से दोनों में दोनों में नहीं है, छोटा भाई में भी नहीं है, मोटा भाई में भी नहीं है, लेकिन फिर भी आत्मविश्वास उससे डबल है। और 10 साल का जो इनकम्बेंसी है वो बहुत बुरा है, उन्हें समझ में नहीं आ रहा। जब हम 10 साल पावर में रहते हैं, क्योंकि हम लोग 15 साल दिल्ली में रहे हैं, हमारे आंख कान बंद हो जाते हैं, थोड़ा अहंकार भी आ जाता है, हम सब में आया था।
और हमें सुनाई नहीं देता कि बाहर हो क्या रहा है। यही इन दोनों के साथ हो रहा है।
नहीं, मेरा जो सवाल था 2004 के पीछे 2004 में ना चमत्कार जैसा चुनाव परिणाम हुआ था, तब Rahul Gandhi राजनीति में नहीं थे, कोई भारत जोड़ो यात्रा नहीं हो रही थी, कोई विपक्ष इतना एक्टिव नहीं था, सरकार इंडिया शाइनिंग का नारा दे रही थी। लेकिन 24 में तो Rahul Gandhi ने मेहनत की ना, 10,000 किलोमीटर की यात्रा की भारत जोड़ो के नाम पे, पूरा देश उन्होंने घूम लिया, पसीना बहाया, ठंड सर्दी से लेके।
Rahul Gandhi की मेहनत, मैं मैं चार का इसलिए नहीं, चमत्कार भी है, दोनों चीजें होंगी।
आप जब चार का चार के चमत्कार के बात करते हैं तो Rahul Gandhi की मेहनत लगता है कि थोड़ी सी
इनके पास धन बहुत है, उसके बावजूद चमत्कार होगा। Rahul Gandhi की मेहनत, 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी, ये तीन चार फैक्टर्स हैं, इसी वजह से मैं कह रहा हूं कि हम जीतने वाले हैं। 2004 का तो एक मैंने पासिंग रेफरेंस दिया था कि वैसा ही होने वाला है। उस वक्त भी इनके पास पैसा बहुत था, हमारे पास नहीं था, अभी भी नहीं है, इनके पास अब और ज़्यादा पैसा है, फिर भी हम जीते। इस बार भी फिर भी हम जीतेंगे।
तो एक एक्सीडेंटल इलेक्शन
जी नहीं, ना वो एक्सीडेंट था ना ये एक्सीडेंट है। वोटर एक्सीडेंट नहीं करता, वोटर सोच समझ के इंसिडेंट करता है।
पवन सर, बहुत सारी बातें हुई, लेकिन पवन सर को हम अभी जान रहे हैं कि वो मीडिया एंड पब्लिसिटी डिपार्टमेंट के हेड हैं एआईसीसी में, लेकिन आपका एक पास जो रहा है वो शीला दीक्षित के, के साथ काम करने के दौरान का रहा है, मतलब एक जो बड़ा एक्सपीरियंस है वो है। आ, उस बारे में आप अगर आप बताना चाहें कि जब उनके साथ आप काम करते थे तो किस तरीके का एक्सपीरियंस था, केवल क्योंकि ये अभी जितनी भी टॉक हुई है उसमें पॉलिटिकल टॉक हुई है, आपका जो एक्सपीरियंस विद कांग्रेस,
नहीं, वैसे नेता वैसा दौर तो अब फिर कब आएगा मुझे नहीं मालूम। आ, मीडिया से ही संबंधित एक उदाहरण देता हूँ। मेवाड़ का हूँ तो थोड़ा गुस्सा जल्दी आता था उस वक्त, तो जवान भी थे तब। <coughs> तो एक अखबार ने शीला जी के खिलाफ लगातार लिखा। मैं गुस्से में आके मैंने अफसर को फ़ोन किया कि भैया इनके विज्ञापन रोक दो। मैं तीस की उम्र रही होगी उस वक्त, <laughs> तो विज्ञापन रोक दिए। उस संपादक ने शीला जी से फ़ोन किया, सुबह नाश्ते पे उन्होंने उनको आमंत्रित किया। उन्हें मालूम ही नहीं था कि क्या किया मैंने। उन्होंने शिकायत की, मुझे बुलाया गया, समन किया गया और उनके सामने मुझे डांटा गया कि ये पैसा आपका और मेरा नहीं है, ये तो सरकार का पैसा है, विज्ञापनों के लिए है। अगर आपको लगता है कि कोई मीडिया आपके खिलाफ है, उससे जाकर उसके ऑफिस में मिलिए, उसको समझाइए और मेरी बात करा दीजिए। ये क्या मतलब है कि विज्ञापन रोक देना, आज के बाद ये नहीं होना चाहिए। वो दौर और आज का दौर, आप सोचिए कितना अंतर है उस वक्त की राजनीति में और आज की राजनीति में, उस वक्त के मीडिया और राजनीति के रिश्ते में और आज मीडिया और राजनीति के रिश्ते में। ये एक ऐसा उदाहरण है जो मुझे लगता है कि मैं भी अगर सत्ता में जब आऊँगा तो शायद इस उदाहरण को मैं भूलना चाहूँगा, क्योंकि मेरे मन में भी अब बड़ा रोष है मीडिया को लेकर है। मैं आपके सामने खुलकर बोलता हूँ, मुझे लगता है कि हमें भी मोदी जी से कुछ सीखना पड़ेगा, मीडिया को कैसे काबू करना है जैसे उन्होंने किया, शायद हमें भी वो करना पड़ेगा।
ये बड़ी बात कह रहे हैं आप।
बात छोटी है, अच्छी नहीं लग रही मुझे बोलते हुए, लेकिन अब मुझे लगता है मजबूरी में करना पड़ेगा, क्योंकि जो स्थापित कर दिया उन्होंने उसको बदलना अब आसान नहीं है, क्योंकि फिर वो हमारी कमजोरी माना जाएगा। अभी तक हमारी शराफत को हमारी मजबूरी, हमारी कमजोरी माना गया, हम उसको अपना आभूषण मानते थे, लेकिन मोदी जी ने जो परंपराएं बना दी हैं अब वो हमारा आभूषण नहीं लगता, वो हमारी कमजोरी लगती है।
डीसीबीआई का भी फिर वैसा ही उपयोग, सदुपयोग।
देखते हैं। <laughs>
मेरी माँ कहती है कि अगर किसी की बुराई से आपकी अच्छाई खराब हो जाए तो फिर आपकी अच्छाई थी नहीं।
ये अच्छी बात है। आ, मैं उम्मीद करता हूँ कि हम भी इसी आदर्श पर चल सकें, क्योंकि राहुल जी तो शायद यही बात मानते हैं। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अगर मुझे मौका मिले तो शायद मैं कुछ वैसा ही करूँगा, क्योंकि मुझे बहुत अफसोस होता है देखकर जो हमने दस साल झेला है, बिना किसी कारण के झेला।
एक इम्पॉर्टेंट सवाल है, दरअसल आपने बताया कि सैंतीस परसेंट जो है वो वोट मिला बीजेपी को और वो सत्ता में स्थापित हैं, उनके खिलाफ तिरसठ परसेंट वोट वोट है। लेकिन क्योंकि डेमोक्रेसी में इसी तरह की रियलिटी होती है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
वो ठीक
जो वोट का डिफरेंस है जो कांग्रेस और बीजेपी का, वो टू मच है, मतलब उसको तो आप पार नहीं कर सकते ना, उसको समझना होगा कि वो जो वोट का डिफरेंस है वो कैसे पार होगा।
होता है, ये वोटर ही करवाता है।
सर सर इसका एक सप्लीमेंट्री सवाल है, क्योंकि बार बार 2004 का जिक्र आता है, तो यही बात जो वोट के डिफरेंस की अविचल ने कही, तो 2004 में सीटों का डिफरेंस बीजेपी का और कांग्रेस का पाँच सात सीटों का था और वोट परसेंटेज का डिफरेंट भी डिफरेंस भी तीन चार परसेंट का था।
जी जी जरूर जरूर।
आज की तारीख में 18 परसेंट का वोट डिफरेंस है और 250 सीटों का वोट डिफरेंस है।
वोटर जानता है उसको कैसे क्या परिवर्तन करना है। जिस पार्टी को चौरासी में दो सीटें मिली थी, नवासी में जाते जाते पचासी पे पहुंचा दिया, तो ऐसा ये वोटर ने किया है, पहली बार नहीं करेगा फिर करेगा, सब कुछ हाथ में उसी के है।
एक चीज़ और, क्योंकि आप कांग्रेस को लेकर बहुत साफगोई से बात कर रहे हैं, आपने कई सारे नाम गिनाए, कृष्णा तीरथ का नाम गिनाया, सिद्धू का नाम गिनाया, लवली का नाम गिनाया, अरविंदर सिंह लवली का नाम गिनाया। आपने कहा कि ये सब सब लोग आ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये नहीं लगता कि कांग्रेस में टू मच डेमोक्रेसी है कि आ तो रहे हैं लेकिन काम क्या कर रहे हैं वो डिफरेंट बात है ना।
ये मैं मानता हूँ हमारी पार्टी में शायद लोकतंत्र की अति है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। किसी और पार्टी में इस तरह का लोकतंत्र आपको नहीं मिलेगा। आ,
एक चीज़ और पूछना चाह रहा हूँ और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, आपने कर्नाटक में जब चुनाव लड़ा तो बहुत ही तरीके से और बहुत सलीके से चुनाव लड़ा, लेकिन पहली बार ऐसा लगा कि आपने एक मिशन सेट किया और वो था मिशन 150 और आपको आए सीटें जो हैं 136। पहली बार जब देखा तो उसमें आपको मज़ा भी आया और लगा कि हासिल भी हो गया। ये जब एमपी में अप्लाइड किया गया तो मामला फेल हो गया। अभी आप बीजेपी की सीटें बता रहे हैं कि साहब 200 या 200 से कम आएंगी, आपका मिशन क्या है?
हमारा मिशन है सत्ता में आना, इंडिया गठबंधन को सरकार बनाना है, ये हमारा मिशन है। मन में तो मिशन है सीटों का भी, अभी नहीं बोल रहा, दो चरण हुए हैं, फिर बुलाइएगा।
<laughs> नहीं, मैं जरूर आऊंगा। वो दो चरण जो बात आप कह रहे हैं ना, दो चरण में दरअसल साउथ की सीटें बहुत सारी हैं, इसको हाँ।
राजस्थान पूरा था,
नहीं, साउथ की जैसे कि जो पिछली बार गेन की गई, मतलब राजस्थान में पिछली बार जो है लूज थे सारा, जैसे कि अब जो बात हो रही है वो तमिलनाडु की है, केरल की है, कर्नाटका कर्नाटका की है, वो सीटें जो है वो आपके गेनिंग परसेंटेज में है। जैसे कि 190 सीटों पर जहां चुनाव हुआ है उसमें 100 सीटों के पार की जो इंडिया की बात हो रही है वो इसीलिए हो रही है कि साउथ की सीटें आपके हिस्से की हैं।
नहीं, और भी जैसा मैं आपको बोल रहा हूँ, जो बाकी इलाके गए हैं चुनाव में उसमें भी हमें गेन हो रहा है। अब 25 में से इनको 25 तो नहीं मिल सकती, ये तो लिख कर ले लीजिए आप। तो बाकी जो आ रही हैं वो हमारी आ रही हैं ना, तो गेन साउथ से तो हो ही रहा है, बाकी राज्यों से भी हो रहा है।
अच्छा, आपको कहीं ये भी लगता है क्योंकि मतलब कि जब हम अपने दोस्तों से बात करते हैं, अच्छा पब्लिक से भी बात करते हैं, तो वो ये कहती है कि साहब अगर बीजेपी 250 पर अटक गई ना तो मामला फिसल जाएगा। तो मतलब बीजेपी को लेकर 250 अटकने वाली बात है कि क्या फिर NDA के जितने भी जो सपोर्ट सिस्टम है वो क्या बिखर जाएंगे?
आप NDA की बात कर रहे हैं, बीजेपी अगर 250 लाती है तो बीजेपी के अंदर देखिए इन दोनों का क्या हाल करते हैं ये लोग। इंतजार कर रहे हैं, राजनाथ सिंह जी इंतजार कर रहे हैं, गडकरी जी इंतजार कर रहे हैं, योगी जी इंतजार कर रहे हैं, नागपुर वाले बाबा इंतजार कर रहे हैं, सब इंतजार कर रहे हैं कि कहीं 250 पे अटके फिर ये दोनों वापस गुजरात।
तो आप ये नहीं बताएंगे कि इंडिया अलायंस को कितनी सीटें मिलेंगी?
नहीं, मैं बता रहा हूं हम सरकार बना रहे हैं।
अच्छा पवन जी, एक सवाल ये है कि कांग्रेस कांग्रेस पर आरोप लग रहा है कि हाल के साल की राजनीति अगर हम कांग्रेस की देखें तो टुवर्ड्स इंक्लाइंड लेफ्ट, वामपंथ की राजनीति की तरफ इंक्लाइंड हुई है। इसका मैनिफेस्टेशन इस तरीके से लोग देख रहे हैं कि Rahul Gandhi जब उद्योगपतियों पर हमला करते हैं, देश के बड़े उद्योगपतियों पर, अंबानी अडानी पर, तो लोग कहते हैं कि वो कॉरपोरेट के खिलाफ हैं। क्या ऐसा हुआ है कि नेहरूअन सोशलिस्ट मॉडल से आप लोग वामपंथ की तरफ जा रहे हैं?
नहीं, गलत है ये। हम एक मध्यवादी विचारधारा की पार्टी हैं। मध्यवाद क्या होता है? मध्यवाद मतलब लेफ्ट और राइट का सम्मिश्रण। वो लेफ्ट के खिलाफ नहीं है, वो राइट के खिलाफ नहीं है, लेकिन एक्सट्रीम लेफ्ट के खिलाफ है और एक्सट्रीम राइट के खिलाफ, तभी तो मध्यमार्गी है। तो मध्यमार्गी या मध्यवादी विचारधारा का अर्थ बड़ा स्पष्ट है कि वो दोनों की जो क्वालिटीज होती हैं या जो प्लस पॉइंट्स होते हैं, दोनों को लेकर साथ में चलते हैं। Rahul Gandhi कभी भी कॉरपोरेट्स के खिलाफ नहीं है, वो मोनोपोलीज के खिलाफ है। वो इस बात के खिलाफ है कि आपके देश के तमाम संसाधन पर पहला हक एक दोस्त का हो, उसके खिलाफ है वो।
इसलिए भी क्योंकि uttar pradesh में बनारस के आपके पूर्व सांसद है राजेश मिश्रा, अभी भाजपा में शामिल हो गए। यूपी के कैडर ने ये आरोप लगाया जो वरिष्ठ नेताओं के कि यहाँ पर वामपंथी राजनीति से आए लोग इस कदर सक्रिय हो गए कि उनका अपना स्पेस श्रिंक हो गया। प्रियंका गांधी तक उनकी बात नहीं पहुंच रही थी, बल्कि जो नए वामपंथी कैडर के छात्र थे उन्होंने उस पूरे स्पेस पर कब्जा कर लिया। और वो
आपको पता है जो भारतीय मजदूर संघ है, जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एक अभिन्न हिस्सा है, उन्होंने अपनी ट्रेनिंग कहाँ से ली? उन्होंने अपनी ट्रेनिंग मार्क्सिस्ट से जाकर ली कि कैसे संगठित करना है श्रमिकों को। तो आप क्या कहेंगे कि आरएसएस जो है वो लेफ्टिस्ट है? कह सकते हैं क्या आप? ये देश की राजनीति में आदान प्रदान होता रहा है। 1977 में जो सरकार बनी उसमें लेफ्ट और राइट सब शामिल था। विश्वनाथ प्रताप सिंह जी की जो सरकार बनी उसमें लेफ्ट और राइट दोनों ने समर्थन दिया था। तो आप क्या कहेंगे कि कम्युनिस्ट जो है वो संघी हो गए या संघ जो है वो कम्युनिस्ट हो गए? नहीं कह सकते। तो हमारी पार्टी में एक एक इंद्रधनुषी पार्टी है, एक अम्ब्रेला पार्टी है, उसमें अलग अलग विचारधारा के लोग शामिल हुए हैं। लेकिन यहाँ आकर अब नदियाँ जो बहकर सागर में जाती हैं तो आप पहचान सकते हैं कि गंगा कौन सी है और सरस्वती कौन सी है और यमुना कौन सी है। वो तो सागर हो गया, कांग्रेस हो गया, मध्य मार्ग हो गया। तो मध्य मार्ग की विचारधारा में सब आते हैं, सबका स्वागत है।
सर ये तो आ, मैं पक्का करता हूँ कि आप आ, अगली बार मंच पर ज़रूर आएंगे, पहली बात तो ये है। और इस, इस डिस्क्लेमर के साथ मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आपका एक्सपीरियंस मंच पर कैसा रहा और आप निर्मम होकर इस बात को बता सकते हैं।
मुझे एक बात का अफसोस है कि मैं इतने दिनों से इसको टालता रहा, आज यहाँ बैठकर लग रहा है कि बहुत पहले आना चाहिए था। बहुत आनंद आया और आपके सवाल, और आकर थोड़ा नर्वस भी था कि इतने लोग और मैं अकेला, लेकिन अच्छा है, मैं झेल सकता हूँ, मेरे को आज समझ में आ गया।
एक क्लोजिंग कमेंट आपका चाहूँगा। कांग्रेस के एक सीनियर नेता हैं, एक राज्यसभा चुनाव में टिकट नहीं हुआ तो उन्होंने कहा था कि मेरी तपस्या अधूरी रह गई। क्या वो तपस्या का टेस्ट लोकसभा चुनाव में किया गया जब टिकट बंट रहे थे?
देखिए, मैंने उसके बाद दूसरे दिन एक और लाइन कही थी, वो आप भूल गए, कि तपस्या भले अधूरी रह गई है, भगवान नहीं बदलूंगा, तपस्या और ज़्यादा करूंगा तो कर रहा हूं।
आप लोकसभा चुनाव लड़ने को तैयार थे या?
पार्टी जो कहेगी वो मैं करूंगा। पार्टी ने पूछा मुझसे ज़रूर, लेकिन मुझे ये लगा कि क्योंकि मैं पब्लिसिटी भी देख रहा हूँ और मीडिया भी देख रहा हूँ, तो इस दौर में अगर निकल जाऊँ तो वो गलत होगा, पार्टी के लिए ठीक नहीं होगा, और उन्हें भी बात समझ में आई।
Thank you sir.
Thank you.